Hello everyone, this is CA Payal Shreemal और आज के हमारे रिवीजन सीरीज में हम कवर करने वाले हैं कंपनी लॉ के सेक्शन 139 से लेकर 148 को, which is your chapter audit and auditors. भाई कितने प्रकार के ऑडिटर होते हैं, पहले उससे डिस्कशन शुरू कर देते हैं। एक होता है कंपनी के अंदर वाला auditor, internal auditor, that is your section 138, हम इसकी बात नहीं करेंगे। बाकी के दोनों ऑडिटर्स यहाँ कवर होते हैं। एक होता है स्टैट्यूटरी ऑडिटर जो कंपनी का ऑडिटर है, कंपनी का एक्सटर्नल ऑडिटर कंपनी के बाहर से अपॉइंट हुआ है, ये बड़ा इंडिपेंडेंट इंसान है और कंपनी के सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को चेक करने वाला है। 139 से लेके 147 एफएस पर फोकस करते हुए ये बंदा सब कुछ चेक करता है। Then आता है आपका कॉस्ट ऑडिटर, ये सिर्फ और सिर्फ उसी कंपनी की audit करेगा जिसको 148 के तहत कॉस्ट audit करने बोला है, और उसमें भी सिर्फ वही कंपनियां आती है जिनके मैन्युफैक्चरिंग रिलेटेड कॉस्ट रिकॉर्ड्स बने हैं, यानी हम 148 में इसका डिस्कशन करेंगे। पहले बात कर लेते हैं कि भाई audit क्या है दो सेकंड के लिए। एक कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो कंपनी बताएगी उस पर तो हमें विश्वास होगा नहीं, तो एक सीए एज एन ऑडिटर जब अपॉइंट किया जाता है तो लोगों का उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर भरोसा काफी बढ़ जाता है। तो कौन ऑडिटर की तरह अपॉइंट हो सकता है कंपनी में? सबसे पहले एक सीए जिसके पास सीओपी हो, यानी सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस। अगर कोई सीए है जिसने सीओपी नहीं लिया है वो भी audit नहीं कर पाएगा, ये क्वालिफिकेशन की बात हो गई। Now we need to discuss कि भाई इस चैप्टर में 139 से लेकर के 148 तक हम क्या पढ़ने वाले हैं। 139 सेक्शन बात करता है अपॉइंटमेंट ऑफ एन ऑडिटर की, पर अपॉइंट करूं किसे? उसी इंसान को जो क्वालिफाइड है। There are some chartered accountant जिनको हमने आउटराइट डिस्क्वालीफाई कर दिया है, तो हम वो डिस्कस करेंगे 141 के अंदर कि कौन क्वालिफाइड है कौन डिस्क्वालीफाइड है। 139 में हमने उसे रखा, भाई रखा, और उसके बाद में अगर हमें उसे रोटेट करवाना है, निकालना है, कैजुअल वैकेंसी, ये सारी चीजें 139 में कवर होती है। अब एक सीए को रख लिया है as an auditor of the company, तो कुछ तो उसके हक होंगे और कुछ तो उसके काम होंगे, तो उसकी राइट्स एंड ड्यूटीज कवर्ड है 143 के अंदर में। कुछ ऐसी सर्विसेज है जो अगर आप कंपनी के ऑडिटर बन गए तो आप उसे दे नहीं पाओगे, क्योंकि मैं खुद ही पेपर बनाऊं, मैं खुद ही लिखूं, मैं खुद ही उसे चेक कर लूं, तो, तो वहां कहीं इंडिपेंडेंस रही नहीं गई। तो 144 में कुछ सर्विसेज बिल्कुल मना कर रखी है एक चार्टर्ड अकाउंटेंट को, वो दे ही नहीं सकता, those are prohibited services. अब अगर एक सीए काम कर रहा है उसे पगार तो देंगे, तो remuneration is covered in section 142। FS बनाने के बाद वो उसे साइन करता है 145 में और मीटिंग अटेंड करना एक ऑडिटर के लिए ना सिर्फ उसकी राइट है बल्कि उसकी ड्यूटी भी है, मतलब तुझे जाना पड़ेगा। तो 146 के अंदर attending general meeting is very very important. अगर अपन ने काम ढंग से नहीं किया तो हमें निकाला जा सकता है 140 में, और तुम क्या हमें निकालोगे, हम खुद छोड़ के जाते हैं, तो रेजिग्नेशन भी 140 में दे रखा है। सो 139 appointment, 140 removal, 141 qualification disqualification, 142 remuneration, 143 rights and duties, 144 prohibited services, 145 signing of your reports, audit report, 146 attending general meeting। और ये सब चैप्टर के उल्लंघन पर, कॉन्ट्रावेंशन पर पेनल्टी है 147 के अंदर, जिसके साथ एक पार्ट ऑफ द चैप्टर तो खत्म ही हो जाता है। 148 जिसकी हम बात करते हैं दैट इज कॉस्ट audit, वो अलग ही पार्ट हो जाएगा पूरा। अब सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी की। We will start today's discussion with 141। कौन है जो कंपनी का ऑडिटर बन सकता है? तो 141 1 और 2 कहते हैं एक सीए जिसके पास सीओपी है, चाहे वो एक इंडिविजुअल इंसान हो या फिर एक पार्टनरशिप फर्म हो, वो लोग बन सकते हैं। हाल ही में छूट एलएलपी को भी दी, मतलब अब एक एलएलपी बनकर भी अगर मेजॉरिटी पार्टनर्स उसमें चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो एलएलपी भी ऑडिटर बनकर साइन कर सकती है। साइन सिर्फ सीए पार्टनर करेगा, भले ही बाकी के दूसरे पार्टनर हो सकते हैं, कोई कॉस्ट ऑडिटर हो सकता है तुम्हारा, कोई तुम्हारा सीएस हो सकता है, कोई तुम्हारा एक्चुरीज हो सकता है, कोई लॉयर हो सकता है, पर मेजॉरिटी पार्टनर सीए होने चाहिए और साइन केवल सीए कर पाएगा। अगली बात, बहुत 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 most important topic of this entire chapter is disqualification. कौन कौन सा सीए कंपनी का ऑडिटर बन ही नहीं सकता? नंबर 1, बॉडी कॉर्पोरेट डिसअलाउड। कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट कंपनी बनाकर audit नहीं करा सकता उस कंपनी से, प्रोहिबिटेड है। जी एलएलपी चल सकती है पर कंपनी प्रोहिबिटेड है, क्योंकि हमें पर्सनल लायबिलिटी इन्वॉल्व करनी होती है, किसी इंसान की पर्सनल अकाउंटेबिलिटी इन्वॉल्व करनी होती है जो कंपनी के केस में नहीं आ सकती। फिर दूसरी चीज बोल दी है कि कंपनी का खुद का एम्प्लॉय डिस्क्वालीफाइड है, क्योंकि भाई जिस थाली में तुम खा रहे हो, जो तुमने जिसका नमक खाया है, तुम उसके खिलाफ कैसे रिपोर्ट दे सकते हो? तो एम्प्लॉय को डिस्क्वालीफाई कर दिया, एम्प्लॉय के पार्टनर को डिस्क्वालीफाई कर दिया, एम्प्लॉय के एम्प्लॉय को डिस्क्वालीफाई कर दिया है। अगर कंपनी में एम्प्लॉय सीए है तो वो audit नहीं कर सकता, एम्प्लॉय का पार्टनर सीए है वो नहीं कर सकता, एम्प्लॉय का एम्प्लॉय सीए है वो नहीं कर सकता। यहाँ पार्टनर बिजनेस पार्टनर की बात हो रही है, लाइफ पार्टनर की बात नहीं हो रही। घर परिवार वालों को हम अगले पॉइंट में डिस्क्वालीफाई करेंगे। जहां जहां पर भी आपको स्टार छोटे छोटे रेड दिखने को मिल रहे हैं, साथ साथ में उसे स्टार मार्क कर सकते हैं, क्योंकि ये एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चंस है, इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब तीन लोग, ये वो पर्सन है जो सीए है, पी फॉर पर्सन सीए, ये है पी फॉर पार्टनर और ये है उसका R for relative, P P R, person partner relative. किसी भी कंपनी में सिक्योरिटी होल्ड नहीं करेंगे, और अगर सिक्योरिटी होल्ड करेंगे तो उस कंपनी के ऑडिटर नहीं बनेंगे, क्योंकि जिस कंपनी के शेयर्स हैं मेरे पास मैं उसके खिलाफ कभी नेगेटिव रिपोर्ट नहीं दूंगी, क्योंकि अगर मैंने मेरी ही कंपनी के शेयर्स के खिलाफ की नेगेटिव रिपोर्ट दी तो मेरे ही पैसे डूब जाएंगे, इसीलिए मेरी इंडिपेंडेंस खत्म है। मैं उसके कर्ज में भी नहीं होनी चाहिए हूं 5 लाख से ज्यादा, 5 लाख तक का कर्ज चलेगा। मैं, मेरा पार्टनर, मेरे रिलेटिव ने किसी थर्ड पर्सन की गारंटी भी नहीं दी होनी चाहिए 1 लाख से ज्यादा, 1 लाख तक की गारंटी चलेगी। इन तीनों केसेस में पर्सन, पार्टनर, रिलेटिव कंपनी में भी सिक्योरिटी इंडेटनेस गारंटी नहीं कर सकते, कंपनी की होल्डिंग में, कंपनी की सब्सिडियरी में, कंपनी की एसोसिएट में और होल्डिंग की सब्सिडियरी में भी अलाउड नहीं है। यानी C H S A S of H इतने में पीपीआर यानी पर्सन, पार्टनर, रिलेटिव तीन चीजें नहीं कर सकते, सिक्योरिटी नहीं होल्ड कर सकते, डेट नहीं होल्ड कर सकते और गारंटी नहीं दे सकते। ये बन गया आपका पूरा प्रोविजन। पर जिंदगी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसका इकलौता एक्सेप्शन। अगर हम बात करें कंपनी की, H S A S of H नहीं, सिर्फ कंपनी में पर्सन और पार्टनर नहीं, सिर्फ रिलेटिव। रिलेटिव कंपनी में 1 लाख रुपए तक की फेस वैल्यू शेयर्स की होल्ड कर सकता है, मार्केट वैल्यू नहीं। अगर गलती से भी 1 लाख से ज्यादा हुआ ना बेटा, 60 दिन का समय मिलेगा तुम्हें करेक्टिव एक्शन लेने के लिए। अगर उसमें भी तुमने ठीक नहीं किया तो रिलेटिव जो है वो डिस्क्वालीफाइड ही रहेगा। कंपनी, पार्टनर जो है, पर्सन जो है, जो सीए फर्म है वो पूरी डिस्क्वालीफाइड रहेगी। देखिए इसमें ना पर रिलेटिव 1 लाख की लिमिट नहीं है, सारे रिलेटिव्स की मिलाकर 1 लाख की लिमिट है। और अगर एक भी रिलेटिव ने होल्ड कर ली ना सिक्योरिटीज, तो उस फर्म के सभी पार्टनर्स डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे फर्म का audit, कंपनी का audit करने से। ये सबसे ज्यादा पूछा हुआ क्वेश्चन है एग्जाम में आज तक का कि पर्सन, पार्टनर, रिलेटिव कंपनी में सिक्योरिटी, इंडेटनेस, गारंटी नहीं होल्ड कर सकते, कंपनी में, होल्डिंग में, subsidiary, associate, subsidiary of holding में कहीं पर भी नहीं कर सकते। सिर्फ रिलेटिव, सिर्फ कंपनी में, सिर्फ सिक्योरिटी, सिर्फ 1 लाख तक की फेस वैल्यू तक का होल्ड कर सकता है। ये भी छूट इसलिए दी क्योंकि पर्सन को खुद के बारे में और अपने बिजनेस पार्टनर के बारे में सारी इन्वेस्टमेंट्स का आइडिया हमेशा रहता है। इट्स ओनली द रिलेटिव जिसके कुछ हद तक छोटे मोटे शेयर्स का आइडिया हमें नहीं रहता, बिकॉज मे बी हम रोज डिनर टेबल पे ये कॉन्वर्सेशन नहीं कर रहे कि भाई आज तूने कितने के शेयर्स खरीदे। So it is completely fine कि अगर 1 लाख तक की फेस वैल्यू के शेयर्स उसने होल्ड किया है तो इतना कोई मेजर वैल्यू नहीं है वो।
अगला डिस्क्वालिफिकेशन है, अगर कोई सीए का कंपनी के साथ कोई दूसरा बिजनेस रिलेशन है तो भाई साहब फिर इंडिपेंडेंस का ही की कंपनी के साथ भी नहीं होना चाहिए, होल्डिंग के साथ भी, सब्सिडरी के साथ भी, एसोसिएट के साथ भी, होल्डिंग की सब्सिडरी के साथ में। ये तो पहले वाले थे, इसमें नया पॉइंट ऐड हुआ है, एसोसिएट की सब्सिडियरी के साथ भी बिजनेस रिलेशनशिप नहीं हो सकता आपका। बिजनेस रिलेशनशिप मतलब डेटर क्रेडिटर का रिश्ता, सप्लायर और कस्टमर का रिश्ता, कोई रिश्ता नहीं रखना है सीए को ऐसी कंपनी के साथ में। अगर उसने रखा रिश्ता तो वो ऑडिटर नहीं बन सकता, क्योंकि व्यवहार बैठ जाता है, दोस्ती हो जाती है, ऐसे में उसकी बुराई कर पाना आपके लिए बहुत मुश्किल होगा। इसके दो एक्सेप्शन है, क्योंकि देखिए रोजमर्रा की जिंदगी में मैं कभी खाने पीने भी जाऊंगी, मैं कभी कोई होटल में भी रुकूंगी, मैं कभी किसी एयरवेज के साथ फ्लाई भी करूंगी, तो वैसे कमर्शियल ट्रांजैक्शंस अगर मैंने किसी कंपनी के साथ कर लिए, कोई बहुत बड़ी कंपनी है जिसका मैंने सिम यूज कर लिया, मोबाइल यूज कर लिया, खाना खा लिया, ऑर्डिनरी कोर्स में आर्म्स लेंथ प्राइस पर पे करके, तो भाई फिर मैं डिस्क्वालीफाइड नहीं हूँ। बट अगर उस कंपनी ने मुझे कुछ चला के अलग ऑफर किया है because I am their auditor, वो गलत हो जाएगा। आर्म्स लेंथ प्राइस पर अगर आप उसकी होटल में रुक रहे हो, एयरलाइन कंपनी के साथ टिकट बुक कर रहे हो, इट इज कंप्लीटली फाइन। कुछ ऐसी सर्विसेज और है जो हमको सीए एक्ट ने ही अलाउ कर दिया, जैसे कि अगर आप कंपनी के ऑडिटर हैं तो आप साथ साथ में कंपनी का टैक्स audit भी कर सकते हैं। स्टैट audit के साथ साथ टैक्स audit भी एक ऑडिटर कर सकता है। तो जब आईसीएआई अलाउ कर रहा है तो हम क्यों प्रोहिबिट करें उसको। अगली डिस्क्वालिफिकेशन होती है, एक सीए कभी भी डायरेक्टर केएमपी का रिलेटिव निकला तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। देखिए एम्प्लॉई के रिलेटिव्स को डिस्क्वालीफाई नहीं किया है, क्योंकि अगर एम्प्लॉय के रिलेटिव को डिस्क्वालीफाई कर देते तो लालटेन लेकर ढूंढने पर भी सीए नहीं मिलता जो कंपनी का audit कर पाता। इसीलिए सिर्फ बड़े-बड़े डायरेक्टर्स, सिर्फ बड़े-बड़े केएमपी के रिलेटिव्स को डिस्क्वालीफाई किया है। अगर कोई सीए है जो पूरी तरह से ऑलरेडी एम्प्लॉयड है कहीं पर, तो उसके पास तो टाइम ही नहीं है audit करने का, तो फिर क्या उसके केस में अपने को फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट में है तो और कुछ देखने का नीड नहीं है, तो उस केस में उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया है। एक ऑडिटर मैक्सिमम 20 कंपनी की ऑडिट्स कर सकता है, उसमें भी पर मेंबरशिप नंबर देखेंगे, जिसमें मेंबरशिप नंबर्स में बड़ी कंपनी की ही audit के लिए 20 गिनना है। ओपीसी, स्मॉल, डॉर्मेंट और 100 करोड़ से कम पेड अप कैपिटल वाली कितनी भी प्राइवेट कंपनी हो, उनकी audit आप कर सकते हो। 100, 150, 250, तुम्हारी श्रद्धा होनी चाहिए, यहाँ पे रोक टोक नहीं है। रोक टोक बड़ी कंपनीज के लिए है, और बड़ी कंपनी में पर सीए 20 कंपनीज मिलेगा, मतलब अगर 3 पार्टनर है तो 3 इंटू ट्वेंटी सिक्सटी कंपनीज मिल जाएंगी। और उसमें भी अगर एक सीए दो फर्म में पार्टनर है, दोनों फर्म में मिला के उसको 20 मिलेगा। ऐसा नहीं कि जितनी फर्म में जुड़ते जाओगे 20 और 20 और मिलती जाएगी, ऐसा नहीं है।
तो सारी पार्टनरशिप फर्म और इंडिविजुअल ऑडिट्स को मिलाकर तुम्हें 20 कंपनी के audit मिलेगी, ये याद रखना। अगला डिस्क्वालिफिकेशन, अगर कोई सीए है और वो जेल चले गया, कॉन्विक्ट बन चुका है और 10 साल अब तक पास नहीं हुए हैं, तू शर्म कर, दूसरे के ऊपर तू इल्जाम लगाने जा रहा है, कंपनी अच्छी है कि नहीं है वो करने जा रहा है, तेरे खुद के लक्षण तो देख, तू जेल में बैठा है, तो ऐसे में वो डिस्क्वालीफाइड है। कोई भी सीए डायरेक्टली इनडायरेक्टली अगर सर्विस दे रहा है 144 वाली तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। कंपनी को नहीं दे सकता, होल्डिंग को नहीं दे सकता, सब्सिडरी को नहीं दे सकता। कौन सी सर्विसेज देने को मना किया है उसको? कुछ सर्विसेज देने को मना किया है जो डायरेक्टली इंडिपेंडेंस को हर्ट करती है। जैसे कि अगर मैं ऑडिटर हूं तो मैं तो इनमें ही तो कमी निकालने जा रही हूँ ना, अकाउंट्स और बुक कीपिंग मैं नहीं बनाया तो मुझे तो ऐसा लगेगा वाह शाबाश क्या किताबें हैं, कुछ गलत है ही नहीं। फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन सिस्टम मैंने डिजाइन किया है, मुझे ऐसा लगेगा बेस्ट सॉफ्टवेयर अवार्ड मिल जाना चाहिए इसको। आउटसोर्स फाइनेंशियल सर्विसेज मैंने दिए, इन्वेस्टमेंट एडवाइजरी या बैंकिंग मैंने दिया, इंटरनल audit मैंने किया, तो फायदा क्या? इंटरनल ऑडिटर एक्सटर्नल ऑडिटर एक ही आदमी अगर है तो आपने दो बार audit करा के क्या उखाड़ लिया फिर? ये दो अलग प्राणी होने चाहिए, इन्हें दो अलग बार audit की होनी चाहिए। एक्चुरियल audit, एक्चुरियल वैल्यूएशन अगर आपने करके दिया है फर्म को, तो भाई ये बहुत बड़ी एक्सपर्ट की यूटिलाइजेशन करके एक अमाउंट पे आप पहुंचो एफएस में। वही बंदा जो इस अमाउंट पे पहुंचा है उसी को इस अमाउंट को चेक करना गलत चीज है। ये मैनेजमेंट सर्विसेज नहीं देना भाई, ऑडिटर और मैनेजमेंट तो झगड़ते हैं आपस में। तुम ही कंपनी के मैनेजर बन जाओगे और तुम ही कंपनी के ऑडिटर बन जाओगे तो आपस में बात किसके बीच में होगी? एंड मैनेजमेंट सर्विस दे दिया मतलब तो वो ऑर्गेनाइजेशन मेरी ही हो गई ना, तो मैं उसकी कमी निकालूंगा कैसे? तो 144 auditor not to render certain services, खत्म हो गई बात। 144 में अगर आपने दी सर्विस तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे 141 सबसेक्शन 3 के आई के क्लॉज के अंदर। अब बात करते हैं डिस्क्वालिफिकेशन अचानक से हो गया तो क्या मतलब, मैं अपॉइंट हुई और उसके बाद डिस्क्वालिफिकेशन हो गया तो मुझे अचानक से निकाल दिया जाएगा, जिसे कैजुअल वैकेंसी कहते हैं। कैजुअल वैकेंसी को कैसे फिल करते हैं, ये क्या होती है, इसकी सारी बातें अभी 139 में करेंगे हम। We are already done with 141, बधाई हो, और हमने कवर कर लिया है प्रोहिबिटेड सर्विसेज 144। अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं नीचे बिल्कुल 139 डिस्कस करने कि एक ऑडिटर को अपॉइंट कैसे किया जाता है, जिसके पहले मैं आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ कि कुल दो प्रकार के ऑडिटर होते हैं। एक होता है पहला ऑडिटर, पहली पहली बार अपॉइंट हुआ है, पहला ऑडिटर है। दूसरा होता है सब्सिक्वेंट ऑडिटर। सब्सिक्वेंट ऑडिटर मतलब हर बार अपॉइंट हो रहा है कंपनी के अंदर में। देखिए फर्स्ट ऑडिटर मतलब कंपनी नई नवेली है, न्यू कंपनी, और जिंदगी में ये सेक्शन केवल एक ही बार काम आने वाला है। तो 139(7 में गवर्नमेंट कंपनी का न्यू ऑडिटर अपॉइंट करते हैं और 139(6 में एक नॉर्मल कंपनी का। नॉर्मली नॉर्मल कंपनी ज्यादा काम आएगी इसलिए उसका 139(6 है, गवर्नमेंट कंपनी कम काम आती है इसलिए 139(7 है। ऑल्सो फर्स्ट ऑडिटर का सेक्शन ही कम काम आने वाला है इसलिए वो सेक्शन ही पीछे है। सब्सिक्वेंट ऑडिटर का सेक्शन पहले है 139(1 एंड देन 5।
पहले बात करूंगी मैं एक नॉर्मल कंपनी में एक फर्स्ट ऑडिटर को कौन रखता है। तो जैसे कंपनी बनी, बनने के डेट ऑफ रजिस्टर होने के 30 दिन के अंदर अंदर बोर्ड रखेगा। मैं बताना चाहती हूँ इस पूरे अपॉइंटमेंट के कार्यक्रम में बोर्ड को हमेशा 30 डेज मिलते हैं। तुम देख लो यहाँ पे भी बोर्ड को 30 डेज ही मिले, तो board will always get 30 days. Board ने 30 डेज में रखना है नॉर्मल कंपनी में। देखिए फर्स्ट ऑडिटर को अगर आपने 30 डेज में रख लिया बोर्ड ने तो, तो बहुत बढ़िया बात है, पर बोर्ड निकली निकम्मी। बोर्ड हैड वन जॉब के उसको 30 दिन में रख ले, पर बोर्ड नहीं रख पाई, तो अगले 90 दिन में हमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग, जी हाँ सबको इकट्ठा करके एक मीटिंग बुलाकर मेंबर्स के द्वारा रख लेना है ऑडिटर को, यानी 30 प्लस 90 टोटल 120 दिन में कोई भी हालत में कंपनी बनने के बाद ऑडिटर होगा उसके अंदर पहला ऑडिटर। गवर्नमेंट कंपनी के केस में ये बहुत आसान है। गवर्नमेंट कंपनी क्या होता है, इक्यावन टका सरकार ने होल्ड करके रखा है, जिसका भी कम से कम इक्यावन टका, 51% और मोर। अब यहाँ पे कोई भी कंपनी में हम लोग पहले 60 डेज का टाइम देते हैं C and AG, controller and auditor general of India. भाई इसके लिए एक अलग से ऑर्गेनाइजेशन है जो बैठ करके पूरा ये काम कर रही है कि भाई हमें ऑडिटर को अपॉइंट करना है। तो हर गवर्नमेंट कंपनी, हर स्टैट्यूटरी बॉडी, हर नेशनलाइज्ड बैंक का ऑडिटर CAG अपॉइंट कर रहा है 60 डेज के अंदर। 60 डेज में CAG से नहीं हुआ तो भैया बोर्ड को तो 30 देने थे हमने, अब 30 और 60 ऑलरेडी 90 हो गए, वापस 90 दोगे तो कितना समय हो जाएगा, इसलिए सिर्फ 60 और डेज मिलेंगे EGM पर। तो 30 डेज बोर्ड को दे दो, बाकी 60 60 CAG और मेंबर्स को दे दिया, तो टोटल 150 दिन में तो कोई भी हालत में फर्स्ट ऑडिटर सरकारी कंपनी में भी रख लिया जाएगा। पर ये तो ट्रायल बेसिस पर ऑडिटर को रखा है, इसे लंबे समय के लिए नहीं रखेंगे। ये अगली ही AGM पर यानी पहली AGM पर कंपनी छोड़कर चला जाएगा, क्योंकि फर्स्ट AGM पर हेंस फोर्थ नया ऑडिटर अपॉइंट होना शुरू हो जाएगा। गवर्नमेंट कंपनी का ये बहुत सॉर्टेड है। गवर्नमेंट कंपनी में हर साल CAG रखता है, आधा साल खत्म होने तक, मतलब साल शुरू होता है वहां से 180 दिन तक आराम से CAG रख देगा, और हर साल AGM पर वो ऑडिटर रिजाइन कर देगा, दूसरा रिजाइन नहीं छोड़ देगा, दूसरा ऑडिटर आएगा 180 डेज के अंदर, फिर वो ऑडिटर अगले AGM तक रहेगा, फिर 180 डेज में अपॉइंट करना है, फिर वो अगले AGM तक रहेगा। मतलब ये एवरी ईयर की कहानी है। और इनको एवरी ईयर करने में प्रॉब्लम भी नहीं है, बिकॉज इनके पीछे तो एक CAG बॉडी बैठी है ना पूरी ऑडिटर ढूंढने के लिए, तो टेंशन क्या है, there is no tension. But अगर मैं नॉर्मल कंपनी की बात करूँ तो उसे काम धंधे भी करने हैं, वो बस लालटेन लेके ऐसा ऑडिटर ढूंढती रहे जिसको 141 की कमियां ना लगे, कितना मुश्किल है ये हर साल करना। इसलिए हमने कह दिया देखो फर्स्ट ऑडिटर को तो अपॉइंट कर लिया जो एक AGM पर रिजाइन कर देगा, पर अब हर AGM पर हम लोग जो ऑडिटर को रखेंगे ना, रोज रोज का टंटा मारे से तो ना होवे, हम लोग फर्स्ट AGM पर रखेंगे और सिक्स्थ AGM तक वो वहीं रहेगा।
क्लियर? फर्स्ट से सिक्स्थ एजीएम तक, छोटे पीरियड के लिए रखना ही नहीं है आईसीएआई का तो ये कहना है, फर्स्ट से सिक्स तक ही रखना है। अब इसमें सवाल ये उठता है कि मैम फर्स्ट से सिक्स तक रखना है तो जो फर्स्ट ऑडिटर को रखा था उसी को सब्सिक्वेंट ऑडिटर की तरह रख सकते हैं क्या? हाँ रख सकते हैं, दोनों अलग अपॉइंटमेंट है इसलिए ये अलाउड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए नॉर्मल ऑडिटर पांच साल तक ही रह पाएगा, फर्स्ट से सेकंड एजीएम, सेकंड से थर्ड, थर्ड से फोर्थ, फोर्थ से फिफ्थ और फिफ्थ से सिक्स। पर अगर फर्स्ट ऑडिटर को आप सब्सिक्वेंट ऑडिटर की तरह रख रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो चलेगा, अलाउड है। नाउ नॉर्मल कंपनी का ये जो ऑडिटर रखना है इसकी प्रक्रिया क्या होती है? तो इसकी प्रक्रिया बड़ी शानदार होती है। अगर आपकी कंपनी को audit कमेटी रखना है तो बड़ी रंगीन प्रोसेस होगी, अगर बोर्ड ही है सिर्फ audit कमेटी नहीं रखना तो थोड़ी बोरिंग प्रोसेस है। देखिए एजीएम पर मेंबर्स ही अपॉइंट करेंगे ऑडिटर को, तो पर एजीएम पर उस ऑडिटर को सजेस्ट करने का काम तो किसी को करना पड़ेगा ना, वरना हर मेंबर खड़ा होके अपने ही खानदान का कोई सीए सजेस्ट करेगा तो कैसे चलेगा। इसलिए बोर्ड एक सीए से ऑलरेडी मीटिंग कर चुका होता है, उसका इंटरव्यू ले चुका होता है, उसका एक्सपीरियंस, क्वालिफिकेशन, क्या उसके अगेंस्ट कोई कार्यवाही चालू है और कोई भी इन्फो चाहिए वो सब मांग कर एक बार फटाक से इन्फॉर्म कर देता है एजीएम पर, और एजीएम पर अगर कंपनी को पसंद आता है तो उस बंदे को रख लिया जाता है as an auditor. But this is not always the case. कभी-कभी audit कमेटी रखनी पड़ती है कंपनी में। किसको रखनी पड़ती है audit कमेटी? लिस्टेड ने तो सारे गुनाह किए हैं, उसको तो सब कुछ ही रखना है। So every listed company is going to keep an audit committee. Unlisted public company में हम चाहते हैं कि पेड अप शेयर कैपिटल दस करोड़ या उससे ऊपर, टर्नओवर सौ करोड़ या उससे ऊपर। अब बोरोइंग में इनसे गलती हो गई लिखते वक्त, इन्होंने लिख दिया एक्सीडिंग फिफ्टी करोड़ और मोर, मतलब इनसे फिफ्टी करोड़ और मोर नहीं हो पाया क्योंकि इन्होंने पहले ही एक्सीडिंग वर्ड लगा दिया, तो यहाँ पे इक्वल टू साइन नहीं है। अगर तीन साल तक ये लिमिट नहीं फुलफिल होती है तो हम अपन audit कमेटी को हटा देंगे और नॉर्मल प्रोसेस पे आ जाएंगे। पर जब तक कि audit कमेटी है तब तक प्रोसेस बहुत रंगीन है। सबसे पहले audit कमेटी एक ऑडिटर का नाम बोर्ड को भेजेगी। बोर्ड सोचेगी कि ठीक है, अच्छा है, अग्री कर लिया तो एजीएम पे भेज देगी। मगर ये है आम जिंदगी, आम जिंदगी तो नहीं चलेगी ना यहाँ पे, कभी-कभी होती है मेंटोस जिंदगी। तब बोर्ड करता है डिसअग्री, उसे नहीं पसंद आया, बोले क्या भेज दिया है तूने, छी, रेफर बैक फॉर रिकंसिडरेशन, बोले ये हमारी कंपनी के लायक नहीं है, आप दूसरा ऑडिटर भेजिए। रीजन बताया जाएगा। हो सकता है भाई ऑडिटर की जो फर्म है वो छोटी हो, टीम इतनी बड़ी नहीं हो, इतनी इक्विप्ड नहीं हो कि इतनी बड़ी audit कर सके, कोई भी रीजन से बोर्ड रिजेक्ट कर देगा। बोर्ड ने जब रिजेक्ट कर दिया तो audit कमेटी नया रिकमेंडेशन भेजेगा तो, तो प्रोसेस रीस्टार्ट हो जाएगा। बट सपोज बोर्ड जिद्दी तो audit कमेटी महाजिद्दी, audit कमेटी बोले जी नहीं, मैंने जो रिकमेंडेशन दिया है ना वो बहुत अच्छा है, तुम आंख खोल के देखो। उसने वापस मिस्टर ए का ही नाम भेजा। अब बोर्ड को ऐसा फील हो सकता है हाँ यार ठीक है कुछ तो बात होगी, अगर इतना ज्यादा जिद कर रहे हैं तो देखते हैं हम भी। तो मिस्टर ए का नाम अग्री करके आगे एजीएम पर भेज दिया जाता है बोर्ड द्वारा। पर अगर audit कमेटी जिद्दी, बोर्ड जिद्दी, audit कमेटी बोर्ड से ज्यादा जिद्दी, मगर बोर्ड उससे भी ज्यादा जिद्दी, मतलब सेकंड टाइम पे भी बोर्ड को नहीं पसंद आ रहा है ये नाम और बोर्ड कर रहा है डिसअग्री, तो अब बोर्ड की ही फाइनल रिकमेंडेशन एजीएम पर जाती है। बोर्ड ने अपनी मर्जी से दूसरा बंदा अपॉइंट किया, अपने रीजंस लिखे बोर्ड रिपोर्ट में और भेज दिया जयराम जी की एजीएम में दूसरा नाम। वो सीए हो गया अपॉइंट। जो भी सीए अपॉइंट हुआ है ना, सबसे पहले प्लीज कंपनी उस सीए को इन्फॉर्म करो कि बधाई हो आपको रखा गया। दूसरा कंपनी प्लीज एक पंचायती है, इसे तो हम सब कुछ सबसे पहले बताते हैं, तो आरओसी को पंद्रह दिन के अंदर अंदर जरा इन्फॉर्म कर दीजिए कि एडीटी वन में मुबारक हो, हमने चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑडिटर रख लिया है। अब ये ऑडिटर कंपनी को लिखित में ये बात लिख के देगा कि हाँ मैं विलिंग हूँ, मैं तैयार हूँ और मुझे मंजूर है तुम्हारी कंपनी का audit, ऑडिटर बनना, audit करना। और वो इस रिपोर्ट के अंदर में चार बातें लिख के देगा। नंबर वन, मैं क्वालिफाइड हूँ, मैं सीए एक्ट का पालन कर रहा हूँ और 141 के हिसाब से मैं बिल्कुल डिस्क्वालिफाइड नहीं हूँ। मेरी जो अपॉइंटमेंट हुई है वो विद इन टर्म हुई है पांच साल के, यानी फर्स्ट एजीएम से sixth AGM and thereby every sixth AGM जो भी है, एक बार में पांच साल से ज्यादा मुझे नहीं अपॉइंट किया गया है और मुझे अपॉइंट किया है विद इन लिमिट्स, यानी मेरी बीस कंपनी से ऊपर नहीं हुई है आपकी कंपनी को मिलाकर, प्रॉमिस। और लिस्ट ऑफ प्रोसीडिंग्स में बता देना है मेरे अगेंस्ट कौन कौन से केसेस चालू है, अगर कोई केसेस चालू है तो मुझे इन्फॉर्म करना पड़ेगा। ये वन थर्टी नाइन वन की पूरी की पूरी प्रोसेस हो गई उसको अपॉइंट करने की। देखिए यहाँ तो audit कमेटी कंपनी को बनाना जरूरी था। कभी कभी क्या होता है ना, कंपनी अपनी मर्जी से नहीं, मतलब लॉ के चंगुल में फंस कर नहीं, अपनी मर्जी से audit कमेटी बना देती है, just to be you know कोई तरीके से अवेयर रहना और कोई तरीके से सारे नियमों का पालन करवाना। तो कंपनी ने अपनी मर्जी से एक audit कमेटी बनाई है just to keep a check, और audit कमेटी ने नाम रेकमेंड किया है, तो यहाँ पे बोर्ड के पास ऑप्शन है, वो कंसिडर करे रिकमेंडेशन या ना करे, उसकी मर्जी है। ये हो गया आपका one thirty nine, one, five, six and seven. अब बात करते हैं ओनली फॉर यही कंपनी जो वन थर्टी नाइन वन में, यानी नॉर्मल कंपनी का बार बार जब अपन एक ही ऑडिटर रख रहे हैं पांच साल के लिए पूरा, तो कंपनीज एक्ट के लोग घबरा गए। उन्हें लगा यार तुमने ऐसे तो वन फोर्टी वन में इतनी मोटी लिस्ट डिस्क्वालिफिकेशन की निकाली है, पर अगर एक ही बिरादरी के लोग बार बार अपॉइंट होते रहेंगे कंपनी के अंदर, एक ही सीए फर्म बार बार अपॉइंट होगी तो तो घनिष्ठ मित्रता हो जाएगी, और दोस्ती को तो यार ऐसी चीज है ये कि डिस्क्वालिफिकेशन की लिस्ट में भी नहीं डाल सकते, तो इसका क्या उपाय करें। उपाय सोचते सोचते वन थर्टी नाइन टू से फोर रोटेशन इंट्रोड्यूस किया उन्होंने।
सभी बड़ी कंपनीज को पकड़ लिया। लिस्टेड अगर अनलिस्टेड हो और पब्लिक हो तो पहले पकड़ेंगे, इसलिए 10 करोड़ पेड अप कैपिटल पे ही पकड़ लिया। प्राइवेट हो तो थोड़ी छूट दी है, 50 करोड़ तक मजे करो, 50 करोड़ या उससे ज्यादा हो गया तो पकड़ लेंगे। और अगर तुम मांग कर लाए हो पैसा 50 करोड़ या उससे ज्यादा, तो तुम कौन से प्रकार की कंपनियों में फर्क ही नहीं पड़ता, आ जाओ चुपचाप। सिर्फ ओपीसी और स्मॉल दो को छूट दे दी, बाकी सब में क्या कहा है मालूम है कि अगर एक इंडिविजुअल सीए है तो तुम उसे ज्यादा से ज्यादा एक बार रख सकते हो 5 साल के टर्म के लिए, फर्स्ट एजीएम से सिक्स्थ एजीएम तक। उसके बाद तुम्हें उसे 5 साल के लिए निकालना ही पड़ेगा, वो भी लगातार 5 साल के लिए। अगर ये सीए इंडिविजुअल नहीं होता, ये होता एक फर्म, तो आपको उसको 2 साल तक रख सकते हो, अ, 2 टर्म तक रख सकते हो, मतलब 5 साल का एक टर्म और 5 साल का दूसरा टर्म। 10 साल बाद अगेन आपको उसको 5 साल का ब्रेक देना ही पड़ेगा। मतलब ब्रेक दोनों में कॉमन है, बस इंडिविजुअल को एक टर्म करने मिलेगा, फर्म को 2 टर्म करने मिलेगा। यहाँ पे मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ, आप एक बार में फर्म को 10 साल के लिए नहीं रख सकते। 5 साल के लिए रखा, सिक्स्थ एजीएम आई, उस पर दोबारा रख लो 11th तक के लिए। पर एक ही रेजोल्यूशन से 10 लगातार साल, वो तो 139(1 अलाउ नहीं करता, क्योंकि 139(1 क्या कहता है, फर्स्ट एजीएम से सिक्स्थ एजीएम तक, तो वो उससे ज्यादा आप रख ही नहीं सकते। ब्रेक दोनों में 5 साल लगातार है। ठीक है, ठीक है। अगर कोई भी क्वेश्चन आता है इस, अ, टॉपिक के रिलेटेड और उन्होंने ईयर दिया रहेगा आपको कि भाई ये सीए जो है 2018 में आया था और आपको अब ये बताना है कि वो कब डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, उसे कब तक रख सकते हैं, तो प्लीज 5 इयर्स, 5 साल का ब्रेक ये तो बता दोगे आप, पर हमेशा ईयर की कैलकुलेशन करके बताना क्वेश्चन बैंक के अंदर कि भाई 2018 से 19, 20, 21, 22, 23 इस तरीके से आपको कौन से ईयर में जाकर कौन से ईयर की एजीएम पे उसको निकालना है, वो प्लीज लिख कर बताइएगा। ये रोटेशन के प्रोविजन इंटरनल audit को नहीं लगते, इंटरनल ऑडिटर तो एक ही आदमी को आप कितने भी साल के लिए रख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बेसिक रूल्स देखिए, ये कैलकुलेशन करते वक्त 10 साल का पीरियड, क्या 2013 से पहले का भी मैं टाइम काउंट करूं जब ये कानून आया था? बोले हाँ बिल्कुल काउंट होगा। पर सपोज 2013 में ये कानून आया, तब तक मैं एक सीए फर्म हूं जिसने एक कंपनी का 10 साल का audit ऑलरेडी कर दिया है, तो अब रातों रात आप उस कंपनी को कहोगे इस सीए को हटाकर तुम दूसरा सीए लेकर आओ, तो कंपनी के लिए कितना मुश्किल होगा। इसलिए हमने सबको 3 साल का समय दिया, मतलब 2016 में जो एजीएम आने वाली है तब तक कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऑडिटर को रिमूव भी कर सकते हैं इस प्रोविजन के हिसाब से, आप रखो उसे फर्स्ट से सिक्स्थ एजीएम तक, बट अगर बीच में सही काम नहीं कर रहा है तो निकाल दो, ऑडिटर रिजाइन भी तो कर ही सकता है, तो वो राइट्स आपके छीने नहीं गए हैं आपसे। कॉमन पार्टनर वाली फर्म भी, सेम नेटवर्क वाली फर्म भी कूलिंग ऑफ पीरियड में डिस्क्वालीफाइड है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान से समझिए। जैसे एक audit फर्म है A B C, A B C 3 partners है उसके अंदर में, इनके 10 साल कंप्लीट हो गए। बी की एक और फर्म है बी एफ जी, जिसमें कॉमन पार्टनर बी है। तो 5 साल के लिए ए बी सी तो डिस्क्वालीफाइड है उस कंपनी में, पर क्योंकि कॉमन पार्टनर बी एफ जी है, बी भी कॉमन पार्टनर है बी एफ जी में, इसलिए बी एफ जी भी 5 साल तक उस कंपनी का स्टैट ऑडिटर नहीं बन सकता। इंटरनल ऑडिटर बन सकता है, स्टैट ऑडिटर नहीं बन सकता। जॉइंट ऑडिटर्स ने कोशिश करनी चाहिए कि सारे एक साथ रिजाइन ना हो, ये बड़ी साइड का पॉइंट हो गया। अब बात करते हैं कैजुअल वैकेंसी की। कैजुअल वैकेंसी क्या होता है? जब एक ऑडिटर को अपॉइंट कर लिया गया है और वो अचानक से निकल जाता है अपना पूरा टाइम कंप्लीट किए बिना, वो तभी भी हो सकता है जब उस सीए की डेथ हो गई हो या फिर रिजाइन कर दिया उसने, इन सब केसेस में भी कैजुअल वैकेंसी होता है, या कोई इमरजेंसी आ गई जिस वजह से उसे जाना पड़ा। गवर्नमेंट कंपनी में पहले तो सीएजी करेगा 30 दिन के अंदर नए बंदे को अपॉइंट। सीएजी फेल हो जाता है तो बोर्ड को तो हमेशा 30 दिन मिलते हैं, ये तो आपको पता ही है। टोटल 60 दिन में रख लेना है नए पर्सन को। अब गवर्नमेंट कंपनी में तो वैसे भी हर एजीएम पर ऑडिटर चेंज होता है, तो आप बोल ही सकते हो कि auditor holds till conclusion of next AGM. पर अब बात करते हैं एक नॉर्मल कंपनी की। नॉर्मल कंपनी में <clears throat> जब हम लोग यानी शेयर होल्डर्स किसी ऑडिटर को रखते हैं ना, तो पूरे 5 साल के लिए रखते हैं। पर अगर 5 साल में रखा हुआ वो ऑडिटर कर गया रिजाइन, बात तो बहुत गड़बड़ है। और अगर बोर्ड ने किया 30 दिन में अगले पर्सन को अपॉइंट, तो हम उसे 5 साल नहीं टिकने देंगे। पहली बात तो अगर रेजिग्नेशन की वजह से वो गया है ना, तो 3 महीने के अंदर मीटिंग बुला करके शेयर होल्डर्स से भी इस नए बंदे को रेटिफाई करवाओ, क्योंकि वरना पता चला कि इस रेजिग्नेशन के पीछे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का ही हाथ निकला तो। इसीलिए हम फटाफट 3 महीने में जनरल मीटिंग बुलाकर नए ऑडिटर को अप्रूव कराएंगे, तभी अपॉइंटमेंट वैलिड मानी जाएगी। ऑल्सो इसके अंदर में अगेन बंदा नेक्स्ट एजीएम तक ही रहेगा, क्योंकि नेक्स्ट एजीएम पे वापस मेंबर्स मिलकर किसी आदमी को 5 साल के लिए अपॉइंट कर देंगे। 139 के मेजर प्रोविजंस हो गए। अब टाइम पास प्रोविजन जो इसके बचे हैं वो खत्म करते हैं। 139 9 से 10 रीअपॉइंटमेंट ऑफ रिटायरिंग ऑडिटर। अगर कोई ऑडिटर डिस्क्वालीफाइड नहीं है, अनविलिंग नहीं है और एजीएम में उसको निकालने के लिए या किसी और को रखने के लिए नोटिफिकेशन या नोटिस नहीं आया है, तब तो आप उसे वापस रख सकते हो, वरना आप उसे वापस नहीं रख पाओगे। 139 11 में कहा है अगर audit कमेटी ने कोई रिकमेंडेशन दी है, चाहे वो फर्स्ट अपॉइंटमेंट के लिए या कैजुअल वैकेंसी के लिए, सारी रिकमेंडेशंस आपको audit कमेटी की लेनी पड़ेगी, माननी पड़ेगी। हालांकि मैं आपको बता चुकी हूँ ये तब जब audit कमेटी को रखना मैंडेटरी था। इसके साथ हमारा 139 भी यहाँ पे होता है फिनिश। तो ऊपर मास्टर चार्ट में जाकर हम 139 पे भी लगा देते हैं tick. So we are done with 139, we are done with 141, we are done with 144। अब बात आती है ऑडिटर को रख लिया तो निकालने की, रिमूवल।
निकालते हैं ऑडिटर को। ऑडिटर को निकालना भैया मजाक लगता है, इजी लगता है, इजी नहीं है। Removal of an auditor is actually a very difficult task. 140 subsection 1 में कहा है, पहले तो भैया इतने पापड़ बेलने पड़ेंगे, बोर्ड अपने खुद में आपस में मीटिंग करके उसको रिमूव करेगा, एक रेजोल्यूशन पास करेगा। रेजोल्यूशन पास करने के 30 दिन के अंदर अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट तक जैक लगाकर एडीटी 2 फाइल करना है आपको। एडीटी 2 फाइल करोगे सरकार के पास, ये काम है ना अभी आरडी को डेलीगेट कर दिया गया, रीजनल डायरेक्टर को। रीजनल डायरेक्टर अब ये अप्रूवल देगा, अप्रूवल से 60 दिन के अंदर अंदर स्पेशल रेजोल्यूशन पास होना चाहिए। और वो स्पेशल रेजोल्यूशन पास करने से पहले जो शेयर होल्डर है वो आ, सुनेंगे कुछ चंद वर्ड्स जो ऑडिटर उनको जाने से पहले बोलना चाहता है। निकालने से पहले ऑडिटर को दी जानी चाहिए आखिरी मौका अपने बात को क्लैरिफाई करने का, जैसे कहते हैं opportunity of being heard. Latin maxim है ऑडी अल्टेरम पार्टेम, यानी जाते जाते लास्ट बात जो वो कहना चाहता है वो उसे सुन लो, then make an inform judgement कि क्या तुम वाकई में उस ऑडिटर को निकालना चाहते हो। 140 सबसेक्शन 1 अकेले कभी ऑपरेट नहीं करता, it operates with 140 subsection 4। Actually क्या होता है, ग्रुप ऑफ शेयर होल्डर्स लिखकर एक स्पेशल नोटिस कंपनी के बोर्ड तक भिजवाते हैं। उस नोटिस में लिखा होता है कि हमें किसी और ऑडिटर को रखना है, या फिर किसी को भी रख लो यार, इसे तो वापस नहीं ही रखना है। ऐसा करने पर इसकी एक कॉपी रिटायरिंग ऑडिटर को भी जाती है। जैसे ही बोर्ड को ऐसा कोई मैसेज आता है, वो सबसे पहले रिटायरिंग ऑडिटर को भेजकर बोलते हैं कि देख तुझे निकालने की बातें चल रही हैं। जैसे ही रिटायरिंग ऑडिटर को पता चलता है कि ऐसा कुछ हो रहा है, वो कोने में जाकर एक रिप्रेजेंटेशन लिखने की तैयारी करता है। ये रिप्रेजेंटेशन उसका आखिरी मौका है शेयर होल्डर्स को कन्विंस करने का, सॉर्ट ऑफ, कि उसे ना निकाला जाए, पर उसे किताब नहीं लिखनी, भावुक नहीं होना और अपनी नज़रों में तो बिल्कुल नहीं गिरना, भीख तो बिल्कुल नहीं मांगनी। रीजनेबल लेंथ का इन राइटिंग कंपनी को एक रिप्रेजेंटेशन लिख कर दो जिसमें don't beg them to keep you and don't over boast about your activities, और उस राइट को अब्यूज तो बिल्कुल मत करना कि चलो निकाल ही रहे हैं, जा ही रहे हैं तो चार लोगों को गाली क्यों ना देते हुए जाए, ऐसी हरकत नहीं करनी। You just have to tell them कि कितनी ईमानदारी से तुम अपना काम कर रहे थे, क्या कर रहे थे, कैसे कर रहे थे। अब अगलों की इच्छा है कि वो आपको रखना चाहते हैं कि निकालना चाहते हैं। जब आप ये रिप्रेजेंटेशन कंपनी को दोगे तो उनसे ये पैगाम कह देना कि मेंबर्स तक आपका ये रिप्रेजेंटेशन पहुंचा दिया जाए। लेकिन अगर एजीएम पर आपको ओरली बोलने का मौका मिलेगा तो उसका इम्पैक्ट ज्यादा गिरेगा, इसलिए this is also an option. Representation जब बोर्ड तक जाती है तो बोर्ड की क्या ड्यूटीज है? नंबर वन, जब मेंबर्स को बुला रही है ना मीटिंग में, तो नोटिस में ये बात लिख देंगे कि एक रिप्रेजेंटेशन भी ऑडिटर का आया है, और अगर टाइम पे आ गया ना तो वो रिप्रेजेंटेशन घर पर ही भिजवा दिया जाता है, हर मेंबर घर बैठे उसको पढ़ लेता है। बट अगर बहुत लेट आया मतलब आपने नोटिस मीटिंग के एकदम आजू बाजू ही रिप्रेजेंटेशन भेजा तो सबके घर तक भिजवाना तो अब पॉसिबल नहीं है, तो पहले तो आरओसी को भिजवाया जाएगा और दूसरा मीटिंग में जोर से ऑडिटर खुद पढ़कर सबको सुनाएगा। लेकिन अगर ये लेटर पढ़कर किसी डायरेक्टर को या किसी भी इंसान को ऐसा लगे कि ओ हो हो ऑडिटर ने तो अपनी ये अधिकार को अब्यूज किया है, तो जो भी अग्रीव्ड पर्सन है ना, यानी डायरेक्टर वगैरह, वो एक एनसीएलटी 1 में फॉर्म भरेगा एनसीएलटी को और उसको रिक्वेस्ट करेगा क्या कि प्लीज ये मेंबर्स तक मत भिजवाइए ना, ये फालतू ऑडिटर का काम है और इसे मीटिंग में भी मत बोलने दीजिए। एनसीएलटी वो पेपर पढ़वा देगा और उसे बोलने का बिल्कुल मौका नहीं देगा। 140 का लास्ट पार्ट आता है सबसेक्शन 5 निकालने वाला। फिर अपन बात करेंगे 140 के अंदर रेजिग्नेशन की कि तुम हमें क्या निकालोगे, हम तो खुद छोड़कर जाएंगे। देखिए 140 सबसेक्शन 5 इज रिलेटेड टू एनसीएलटी। जब एनसीएलटी ऑडिटर को निकालने की बात करता है, कब करेगा? जब उसे खुद की मर्जी हो या उसे किसी और इंसान ने या उसे सरकार ने एनसीएलटी 9 में एक एप्लीकेशन फाइल किया हो, जिसमें क्या लिखा होगा कि ऑडिटर ने कोई भी प्रकार से फ्रॉड्यूलेंट हरकत या तो करी है या फ्रॉड करने में मदद किया है। गाइस अगर ये मैसेज सेंट्रल गवर्नमेंट का आएगा तो, तो बहुत फास्ट एनसीएलटी एक्शन लेगा। 15 दिन के अंदर इनफैक्ट उस ऑडिटर को निकाल कर सीजी से रिक्वेस्ट की जाएगी कि CG please do the honours and appoint somebody else. NCLT बाकी सभी केसेस में कंपनी को बोलेगा कि ऑडिटर चेंज कर दो, और उस बंदे को जिसे निकाला गया है ना उसकी तो बैंड, क्योंकि उसे 5 साल के लिए कहीं भी और ऑडिटर बनने का हक नहीं है, और 447 में वो जो सड़ेगा तो अलग। अब ये तो बातें थी ऑडिटर को निकाल दी जाने की। Let us talk about when when an auditor himself और हरसेल्फ डिसाइड कि उन्हें नहीं करना है audit, जिस प्रोसेस को कहते हैं रेजिग्नेशन। अगर कोई ऑडिटर खुद रिजाइन करना चाहता है तो सबसे पहले तो 30 दिन के अंदर अंदर उसे एडीटी 3 में रीजंस फाइल करके कंपनी को और आरओसी को बता देना चाहिए कि मैं जा रहा हूँ। लेकिन अगर ये गवर्नमेंट कंपनी होती और आपको रखा सीएजी ने होता तो जिसने रखा है उसको तो बताने, तो सीएजी को भी बताते गवर्नमेंट कंपनी के केस में। इन सबको इन्फॉर्म करने के बाद ऑडिटर रिजाइन कर सकता है। बट सपोज ऑडिटर ने रिजाइन कर दिया और इन्फॉर्म नहीं किया तो ये पेनल्टी देख लो, 50,000 या पगार जो भी कम है, और अगर 30 दिन हो गए, 31 दिन हो गए, 32 दिन हो गए तो 500 प्रतिदिन भी चलता रहेगा, चलता रहेगा जब तक 2 लाख तक की पेनल्टी पे ना पहुंच जाओ। इसके साथ हमने रिमूवल और रेजिग्नेशन भी यहाँ पे किया समाप्त। आइए मार देते हैं 140 पर tick. So we are done with 139, 140, 141 and 144. All major sections of the chapter are over apart from 143 which is a big one, क्योंकि बाकी के आप देखोगे तो 142, 145, 146 are quite small and cute. पहले बात करते हैं पगार की, रेम्यूनरेशन कौन फिक्स करेगा।
मैं कहती हूँ एक रूल याद रख लो, जिसने रखा है वही पगार देगा। फर्स्ट ऑडिटर को बोर्ड रखता है तो बोर्ड ही उसकी पगार डिसाइड करेगा। अगली बार से ऑडिटर को रखते ही मीटिंग में है तो मीटिंग में ही डिसाइड होगी पगार। पर पगार में आएगा क्या क्या? एक तो जो आपको सादा फीस मिलता है, दूसरा जब तुम ऑडिटर बन के जाते हो ना कंपनी में तो तुम्हारी जमाई वाली खातिरी होती है, तो तुम्हारे ऊपर जो भी खर्चा किया गया है, तुमने जो खर्चा किया उसका तुम्हें रीइंबर्समेंट मिला है, और तुम्हें खाने पीने रहने की जो फैसिलिटी दी है, सब कुछ तुम्हारी फीस में काउंट हो जाएगा। बट अब होता ही ऐसा है कि ऑडिटर को आते ही इतने सारे काम है कि लगे हाथ कंपनी उससे दो तीन सर्विस और ले लेती है, तो अगर आपको और कोई सर्विस के लिए और कोई पगार मिली है तो वो यहाँ पर 142 में काउंट नहीं होगी। इसके साथ 142 खत्म होता है। अब 143 को एक अकेला सेक्शन मानना तो पाप होएगा, इसके लिए हमने 140 को कर दिया है मल्टीपल सेक्शंस में कन्वर्ट। अब अगर मैं बात करूं मल्टीपल सेक्शंस में कन्वर्ट हो गया है मेरा 143, तो मुझे 143 को अलग-अलग चंक्स में ही आपको समझाना है। सबसे पहला चंक है 143.1 के एक सीए ऑडिटर के पास क्या पावर होते हैं और उसे ऑर्गेनाइजेशन में घुसते ही कौन-कौन से सवाल पूछने की ड्यूटी होती है। तो पावर एंड ड्यूटी दो पार्ट अपन यहाँ पे पढ़ेंगे। देन 143.2 से 4 में अपन रिपोर्ट देखेंगे कि एक ऑडिटर को रिपोर्ट बना के देनी होती है और कुछ चीजें रिपोर्ट में लिख कर देनी होती है। अगर ये नेगेटिव होगा तो रिटर्न में मैं इसके रीजंस भी साथ में ही अटैच करूंगी। 143.5 से 7 सिर्फ गवर्नमेंट कंपनी के रिलेटेड प्रोविजंस है। और क्या मजे की बात है, अभी हम 139.5 और 7 गवर्नमेंट कंपनी के रिलेटेड पढ़कर आए और 143.5 और 7 भी गवर्नमेंट कंपनी के रिलेटेड है। 143.8 इज कंप्लीटली ब्रांच ऑडिटर। एक बड़ी कंपनी के छोटे-छोटे ब्रांच होते हैं तो उनका अलग ऑडिटर होता है, उसके ऊपर सब कुछ 143.8 में है। 143.9 से 11 एक्चुअली इस पर्टिकुलर टॉपिक में इतना रेलेवेंट नहीं है कि स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग ऑडिटर पर लगते हैं, और एक कारो 2020 जो हम टॉपिक पढ़ते हैं वो भी इसी सेक्शन से इमर्ज हुआ है 11 से कि सेंट्रल गवर्नमेंट नफरा के साथ मिलकर चाहे तो कारो घोषित कर सकती है, जो उसने कर भी रखे हैं 2020 में। 143.12 से 15 हम फ्रॉड रिपोर्टिंग करते हैं। अगर 1 करोड़ से कम का होता है तो लोकली कर लेते हैं बोर्ड को और audit कमेटी को, और 1 करोड़ से ऊपर हुआ तो हम लोग करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट को परेशान। 143 करेंगे एक सांस में फिनिश, उसके पहले ले लेते हैं मच नीडेड ब्रेक। आप भी अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो हाइड्रेट हो जाइए। It's very important to stay hydrated, specially when you are putting in long hours for studies.
143 वन पर आ जाते हैं। 143 वन में पहले मैं आपको पावर बता रही हूँ, दो ही पावर है ऑडिटर के पास। वो चाहे जो किताबें, जो बुक्स, जो वाउचर, जो रिकॉर्ड, हर चीज मिलेगी उसको, वो मांग सकता है। मिनट बुक भी मांग सकता है, उसे जो कागज का टुकड़ा चाहिए ऑर्गेनाइजेशन को देना पड़ेगा। इनफैक्ट सब्सिडियरी और एसोसिएट की किताबें भी देनी पड़ेगी जितनी सीएफएस चेक करने के लिए ऑडिटर को चाहिए। इसके साथ साथ वो हर ऑफिसर, हर एम्प्लॉय से जो बात करना चाहता है, जो पूछना चाहता है, जो इंक्वायरी करना चाहता है, वो कर सकता है। इसमें कौन कौन सी ऐसी इंक्वायरी है जो तो उसे कर ही लेनी चाहिए। ड्यूटी टू मेक इंक्वायरीज, देखिए मैं छह सवाल है जो हर audit में जाके हर एक कंपनी के एम्प्लॉयज से पूछूँगी पूछूँगी, मैं इसे लिखूँगी नहीं, सिर्फ पूछूँगी। अगर इनका जवाब नेगेटिव में आया तो मैं मेरी audit रिपोर्ट में इसको लिखूँगी, वरना मेरी audit रिपोर्ट में मैं इसका जिक्र भी नहीं करूंगी। तो मुझे सबसे पहले पूछना है कि भाई जी, जो आपने लोन्स एंड एडवांस दिए हैं कंपनी में, क्या वो सारे सिक्योर्ड है, मतलब उसके बदले कुछ गिरवी लिया था क्या? कहीं रेट वेट ऐसी तो नहीं दे दी जो कंपनी के हित के खिलाफ हो? Are they prejudicial to the company interest? कभी कभी कोई ट्रांजैक्शन होता है जो सिर्फ किताबों में होता है, जैसे कि डेप्रिसिएशन। आप किसी को जाकर कैश तो नहीं देके आ रहे हो डेप्रिसिएशन के बिहाफ पर, या फिर कोई प्रोविजन आपने बनाया है तो वहां पर भी कैश नहीं गया है, तो वैसे केसेस में क्या वो एंट्री कंपनी के हित के खिलाफ है? Is it prejudicial to the interest of the company? देखिए अगर आपकी कंपनी इन्वेस्टमेंट या बैंकिंग कंपनी है तो मैं उससे ये सवाल नहीं पूछूँगी। उसके अलावा हर कंपनी से मैं पूछूँगी, पे तू बुड़बक है क्या, तूने जिस वैल्यू पे शेयर डिबेंचर खरीदा उससे कम पे कौन बेचता है यार? Have you sold it at a price which is less than your purchase price? अगला सवाल मैं पूछूँगी, चंटे लोन्स एंड एडवांस को डिपॉजिट की तरह दिखाता है या फिर कोई पर्सनल एक्सपेंस को तूने रेवेन्यू में चार्ज कर दिया क्या? अगला पॉइंट जो हम पूछेंगे वो ये होगा कि किताबों में अगर लिखा है कि शेयर्स कैश के लिए अलॉट होंगे तो क्या कैश एक्चुअली आया है? अगर कैश नहीं आया तो किताबों को वापस ठीक तो करो, बैलेंस शीट को ठीक तो करो, एंट्री रिवर्स तो करो। तो correct, regular, correct, regular and not misleading, ऐसा आपको किताब को कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये 143 1 कंप्लीट हो गया। अब आते हैं 2 से 4 पर, audit रिपोर्ट। देखिए हर एक ऑडिटर को audit रिपोर्ट देना पड़ेगा। ये आपके पूरा एक audit सब्जेक्ट के लिए ये सेक्शन रिस्पॉन्सिबल है। हर एक कंपनी में जो सीए होगा वो मेंबर्स को financial statements true and fair, सच्चे हैं कि नहीं, कंपनी की सच्चे हालात बताता है कि नहीं, प्रॉफिट एंड लॉस और कैश फ्लो का करंट सिचुएशन बताता है कि नहीं, सीए इसके ऊपर audit रिपोर्ट जनरेट करके देता है। ये जनरेट करते वक्त एक सीए कंपनीज एक्ट फॉलो करता है, खुद को एएस आते हैं तभी तो कंपनी की कमी निकाल पाएगा रिपोर्टिंग में, और स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग भी फॉलो करता है ताकि एक अच्छी audit कर सके, सब कुछ सही तरीके से करके दे सके।
कारो 2020 की रिपोर्टिंग भी वो साथ में पीछे अटैच कर देता है। 143 सबसेक्शन 3 की अगर मैं बात करूं, प्रिंसिपल असर्शंस, ये बेटा रिटर्न में ही करने होते हैं। हर audit रिपोर्ट के पीछे ये सवालों के जवाब अटैच होते हैं। पहला सवाल, क्या ऑडिटर को सही में बेस्ट इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन मिली एम्प्लॉइज से? क्या कंपनी सही किताबें मेंटेन कर रही है जो कानून उसको करने बोल रहा है? क्या एडिक्वेट रिटर्न्स उन ब्रांचेस से मिल रहे हैं जो विजिट किए ही नहीं ऑडिटर ने? क्या रिपोर्ट जो ब्रांच ऑडिटर से रिसीव हुई है, मतलब जिस जिस कंपनी का audit आपने किया है उनकी जितनी भी ब्रांचेस है, ज़रूरी नहीं सबका audit आप करोगे, कभी कभी ब्रांच में दूसरा ऑडिटर होता है, तो अगर ब्रांच ऑडिटर दूसरा है तो वो आपको रिपोर्ट देगा, फिर ही जाके आप कंपनी की मेन रिपोर्ट बना पाओगे। तो क्या वो ब्रांच ऑडिटर से आपको रिपोर्ट मिल गई और आपने अपनी रिपोर्ट में उसे किस प्रकार से डील किया है? बैलेंस शीट पीएनएल की शक्ल बुक्स ऑफ अकाउंट से मिलती है ना, कंपनी ने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का पालन किया कि नहीं? ऐसे कौन से ऑब्जर्वेशंस हैं जिनका नेगेटिव या एडवर्स इफेक्ट दिख रहा है? क्या सारे के सारे डायरेक्टर्स कंपनी से डिस्क्वालीफाई हो गए नियम कानून न मानने के लिए 164(2 में? क्या हमें कोई क्वालिफिकेशन या एडवर्स रिमार्क देना पड़ा? क्या कंपनी के अंदर कैमरा, आईडी, पासवर्ड इत्यादि इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल्स काफी थे या कोई कमी थी? कभी-कभी क्या होता है, कैमरा लगे होते हैं पर चलते नहीं है, आईडी पासवर्ड होते हैं पर कोई इंप्लीमेंट करता नहीं है, बायोमेट्रिक डिवाइसेस होती है पर वो इनएक्टिव हो जाती है। तो क्या कंट्रोल सिर्फ होना ही ज़रूरी नहीं है, क्या वो चालू है, क्या वो चल रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। लेकिन इंटरनल फाइनेंशियल कंट्रोल्स इतने महंगे होते हैं कि उन्हें छोटी कंपनीज कभी नहीं अफोर्ड कर सकती। तो छोटी कंपनी का ऑडिटर, जैसे कि प्राइवेट कंपनी ओपीसी स्मॉल, या जिसका टर्नओवर 50 करोड़ से कम है और मांगा हुआ पैसा भी 25 करोड़ से कम है, उसके रिलेटेड कंट्रोल्स ऑडिटर को चेक करने की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि होंगे भी नहीं उसके पास कैमरा के अलावा कुछ भी। कुछ मैटर्स और भी हैं जिन्हें रूल्स के तौर पर रिपोर्ट में डाला जाता है कि क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में चालू केसेस, मेरे कंपनी के अगेंस्ट जितने भी केसेस चालू है, क्या उनका इम्पैक्ट डिस्क्लोज्ड है? फ्यूचर में हो जाने वाले मटेरियल घाटों का प्रोविजन आज से बना रखा है। अच्छा, डिविडेंड चैप्टर में कह दिया था कि 7 साल तक अगर कोई मांगने नहीं आया तो आईपीएफ में डाल देते हैं। क्या कंपनी ने डाल दिया पैसा या डिले कर रही है फालतू में? अच्छा, जितना मैनेजमेंट ने बोला है कि उन्होंने लोन लिया या दिया, क्या उतना ही लिया दिया? ऐसा कुछ ऑडिटर की नज़र में आ तो नहीं गया ना जिससे हमें लग रहा है मैनेजमेंट झूठ बोल रहा है, मिसस्टेटमेंट कर रहा है। डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करते वक्त सेक्शन 123 कंप्लाई किया ना? क्या कंपनी एक ऐसा सॉफ्टवेयर यूज करने लगी है जो अपने पीछे audit ट्रेल छोड़ के जा रहा है? क्योंकि अब 2023 अप्रैल से ये मैंडेटरी है कि आप audit ट्रेल वाला ही audit सॉफ्टवेयर यूज करें, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज करें।
अब ये सब प्रोविजंस पढ़ने के लिए एक बार मैंने समझाने के लिए सब समझा दिए, पर अब तक की कहानी बताने के बाद मैं ये कहना चाहती हूँ, there are only two sections which are utmost important, 139 appointment and 141 disqualification. उससे हल्का तो भी अगर कोई सेक्शन थोड़ा भी रेलेवेंट है तो वो है 140 रिमूवल, जिसमें रेजिग्नेशन वाले पार्ट से काफी बार क्वेश्चन बनता है। अदर देन दैट 143 तो बिल्कुल बेस है और इसको बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा पढ़ा नहीं जाता, इसलिए मैंने इसको एकदम शॉर्ट करके यहाँ प्रेजेंट किया है। आप इतना ही रीड करोगे तो आपका काम हो जाएगा, इसे बाय हार्ट करने की नीड नहीं है। और अगर कोई एग्जाम में क्वेश्चन आ भी जाता है तो 4 पॉइंट से ज़्यादा तो हमें लिखने नहीं होते उसके अंदर, तो इतने बड़े बड़े आंसर्स पूरी तरीके से याद करने का कोई सेंस नहीं है। अच्छा, अभी 143.3 में इतनी बड़ी लिस्ट पड़ी थी, अगर उसमें से एक का भी आंसर नेगेटिव में आता है, जैसे पहला ही पॉइंट था, क्या मुझे इन्फॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन मिला? अगर मेरा आंसर है जी नहीं, मुझे नहीं मिला, तो क्या मुझे क्यों नहीं मिला उसका मुझे रीज़न लिखना पड़ेगा। मतलब मेरा कोई भी नेगेटिव आंसर होगा ना तो उस केस में मैं रीज़न भी लिखूंगी कि मेरा वो नेगेटिव आंसर क्यों आया है। तो रीजंस फॉर नेगेटिव आंसर भी आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। ओके, अब वन थ-, वन फोर्टी थ्री फाइव से सेवन के केस में, ये सिर्फ गवर्नमेंट कंपनी के केस में होगा। क्या होता है ना कि सीएजी कुछ डायरेक्शंस ऑडिटर को लिख कर देता है कि नॉर्मल audit रिपोर्ट तो बेटा तू शाबाश बनाएगा ही, पर इसके अलावा मेरी कुछ बातें और ध्यान में रखना। तो ऑडिटर जब अपनी audit रिपोर्ट बनाएगा ना तो वो उसके अंदर साधारण audit रिपोर्ट वाली बातें तो लिख देगा, पर वो ये भी लिखेगा कि मुझे क्या ज्ञान मिला था सीएजी से, मैंने उस पर क्या एक्शन लिया और जबरदस्त उसका इम्पैक्ट क्या आया फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पर, ये सब कुछ वो लिख के सीएजी को अपनी रिपोर्ट जमा कर देगा। सीएजी को ये रिपोर्ट मिलने के 60 दिन के अंदर अंदर अगर सीएजी को लग रहा है मैं इस पे कुछ टिप्पणी देना चाहता हूँ, कमेंट, तो सीएजी वो भी करेगा। अगर वो खुश नहीं है और वो उसकी ज़्यादा audit कराना चाहता है, सप्लीमेंट्री audit, तो वो, वो भी करा सकता है। याद रखिएगा कि जब अपन FS, CFS, audit report, board report ले करते हैं मीटिंग में या आरओसी को भेजते हैं, तो इन सबके साथ सीएजी के कमेंट्स और सप्लीमेंट्री audit वाला सप्लीमेंट audit रिपोर्ट भी जुड़ेगा मेंबर्स को देने में, एजीएम पे दिखाने में। सीएजी चाहे तो कुछ कुछ चीज़ों के टेस्ट audit भी करवा सकता है। ये हो गया 143 5 से 7। अब 143 8 में बात करते हैं ब्रांच ऑडिटर की। भाई साहब कौन बनेगा ब्रांच ऑडिटर? क्या हमेशा कंपनी का ऑडिटर ही ब्रांच ऑडिटर बनेगा? जरूरी नहीं है, जिद मत करो सीए, क्योंकि इंडिया में कंपनी ऑडिटर ब्रांच ऑडिटर बन सकता है, पर अगर कोई और इंसान है जो क्वालिफाइड है, यानी CA with COP not disqualified under 141, तो वो भी बन सकता है।
अच्छा, अगर ब्रांच इंडिया के बाहर है तो कंपनी ऑडिटर बन सकता है उस कंट्री के नियमों के आधार पर। जो भी अकाउंटेंट है, चाहे वो सीपीए हो, एसीसीए हो, जो भी क्वालिफाइड इंसान है वो जो है आउटसाइड इंडिया ऑडिटर बन सकता है। इसके पावर्स एंड ड्यूटीज देख लेते हैं ब्रांच ऑडिटर के। 143(1 से लेकर 4 तक सभी जो एक नॉर्मल ऑडिटर को लगेंगे वो ब्रांच ऑडिटर को भी लगेंगे। 12 से 15 अभी मैं फ्रॉड रिपोर्टिंग सिखाऊंगी, वो भी इसे लगता है, और 147 की पेनल्टी अभी हम देखेंगे, वो भी इसको लगती है। देखिए ये हो गया ब्रांच audit के बारे में डिस्कशन। ब्रांच ऑडिटर का मेन काम होता है कि वो कंपनी ऑडिटर को एक रिपोर्ट लिख कर दे दे। ये रिपोर्ट को कंपनी ऑडिटर चाहे जिस मैनर में डील कर सकता है, मतलब नॉर्मली तो कंपनी ऑडिटर अपनी रिपोर्ट में ये लिख देगा कि इतने इतने करोड़ की ब्रांचेस, इतने इतने करोड़ के एसेट मैंने audit किए ही नहीं है, किसी और ने किए, तो अदर मैटर पैरा के अंदर में वो ये डिटेल बता देगा जो audit सब्जेक्ट का पार्ट होता है। 143(8 ब्रांच audit हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। 143(9, 10 जो बेसिक स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग को लेकर ऐसे सब ऑडिटर को कंप्लाई करने हैं। आईसीआई रेकमेंड करता है, एनएफआरए उसको पहले एग्जामिन करके खुद के भी रिकमेंडेशन सीजी के पास भेजता है। सीजी डिस्कस भी उसी से करेगा, वापस कंसल्ट करेगा और फिर प्रिस्क्राइब कर देगा स्टैंडर्ड्स को। 143(11 बात करता है कारो की। कारो सेंट्रल गवर्नमेंट और नफरा ने मिलकर दिया है, दोनों की बहुत घनिष्ठ मित्रता हो गई है। एक स्पेशल ऑर्डर पास हुआ है कि अब से ऑडिटर audit रिपोर्ट के साथ साथ एक ऐसा एडिशनल स्टेटमेंट 21 मैटर्स पर और लिख कर देगा। 143(12 से 15 होता है फ्रॉड रिपोर्टिंग। फ्रॉड रिपोर्टिंग किसने किस पर किया है पहले ये देख लो। एक एम्प्लॉई है, उसने कंपनी पर फ्रॉड किया है, अमाउंट 1 करोड़ से कम है, तो सीए 2 दिन के अंदर अंदर बोर्ड को या audit कमेटी को बता देगा क्या फ्रॉड हुआ था, कितने अमाउंट का हुआ था, किसने किया था। बोर्ड को एक्शन ले लेना है और अपनी बोर्ड रिपोर्ट में डिस्क्लोज कर देना है क्या फ्रॉड हुआ था, कितने अमाउंट का हुआ था और क्या एक्शन लिया था। बट अगर एक्शन लिया ही नहीं अब तक तो, तो भांडा फाश करो भाई, पार्टी कौन है, क्या पता रिलेटेड पार्टी निकल गई हो इसलिए एक्शन नहीं लिया हो, तो तुम बताओ, ठीक है, कैसे कितना किसने सब बता दिया। पर अगर अमाउंट 1 करोड़ से ऊपर है, बाबा रे बाबा बहुत बड़ा अमाउंट है, तो पहले तो वापस वही करेंगे, 2 दिन के अंदर में बोर्ड audit कमेटी को बताएंगे, पर उनके इंतजार में, उनके रिप्लाई के इंतजार में ऐसा नीचे लिख के देंगे 45 डेज के अंदर हमें जवाब दो। देखिए जवाब आ गया तो बहुत बढ़िया, जवाब पे हम अपना जवाब और तैयार करेंगे, कमेंट्स 15 दिन के अंदर अंदर एडीटी 4 जो है सेंट्रल गवर्नमेंट को फाइल करेंगे। बट सपोज जवाब आया ही नहीं, तो मैं तो सीधा वो एडीटी 4 और वो रिप्लाई कि भाई मेरे को रिप्लाई नहीं आया इनका, ऐसी कंप्लेन, ये दो चीजें मैं हाथ के हाथ सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भिजवा दूंगी।
भिजवाते कैसे है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास? एमसीए जो सेक्रेटरी होता है ना, उसके पास स्पीड पोस्ट या आरपीएडी से भेजते हैं और फिर एक ईमेल पे कंफर्मेशन भी भेजते हैं कि मैंने तुझे फ्रॉड रिपोर्ट भेजा था, मिला क्या? सीए है ना एकदम चौड़े में एडीटी फोर पे अपने नाम, एड्रेस, नंबर खुद के लेटर हेड पर ही प्रिंट करेगा इनफैक्ट फॉर्म को, अपना मेंबरशिप नंबर, साइन, सब कुछ चौड़े में। जब फ्रॉड पकड़ा तो डरना क्या, सब डिस्क्लोज करके भेजेगा। उसको अगर डर लगता है कि मैं यार मेरी क्लाइंट की इतनी चापली कर रहा हूँ, तो हम उसे शांत करते हैं, you are not guilty of misconduct अगर आपने ये गुड फेथ के लिए किया है तो। सिमिलरली भाई साहब सीएमए, सीएस, इनको भी लगता है ये section, why should chartered accountant auditor alone face everything. Punishment इसकी ये है कि सीएस, सीएमए, सीए अगर लिस्टेड कंपनी के हैं तो पाँच लाख की पेनल्टी लग सकती है रिपोर्ट न करने पर फ्रॉड को, और अदर कंपनी में एक लाख की, क्योंकि यही माना जाएगा कि आपको फ्रॉड पता चल गया था और आपने नहीं बताया, मतलब आपकी भी मिली भगत है। वैसे भी इतना बड़ा अकाउंटिंग फ्रॉड सीए की इन्वॉल्वमेंट के बिना अगर हुआ है तो उसकी नज़र से बच पाना बहुत मुश्किल है। इसके साथ आपका 143 पूरा फिनिश हो गया, जो कि सबसे बड़ा सेक्शन था हमारा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट नहीं था। थोड़ा भी कुछ इंपॉर्टेंट था उसमें से तो ये फ्रॉड रिपोर्टिंग वाला पार्ट था थोड़ा बहुत। 143 ये रहा राइट्स एंड ड्यूटीज, ये हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग डिस्कस करेंगे, रेम्यूनरेशन भी हो चुका है, अब हम लोग डिस्कस करेंगे 145 signing, 146 attending general meeting and 147 penalty. Okay, 145 में अगर मैं साइनिंग की बात करूं तो भैया सीए ही साइन करेगा audit रिपोर्ट पर, और कोई भी कमी जो निकली थी वो ओरली बोलकर एजीएम पर रीड कर सकता है या फिर वो मेंबर्स के लिए ओपन करके छोड़ सकता है और मेंबर्स आकर इसको इंस्पेक्ट कर सकते हैं। मीटिंग में तो जाना पड़ेगा आपको, आपके पास नोटिस आएगा मीटिंग का और सीए को अटेंड करना ही पड़ेगा। खुद कर लो बहुत बढ़िया, खुद नहीं कर पा रहे हो तो किसी ऑथराइज रिप्रेजेंटेटिव को भेजना चाहिए जो कि आपके जितना ही क्वालिफाइड होगा, यानी सीए है, सीओपी है, डिस्क्वालिफाइड नहीं है, सब कुछ। सिर्फ एक केस में आपको छोड़ दिया जाएगा जब आपको कंपनी खुद एग्जेम्प्ट कर रही है कि मत आओ, तो आप खुद भी मत जाओ, किसी रिप्रेजेंटेटिव को भी मत भेजो, चलेगा। अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड सिर्फ तभी जब आप ऑडिटर की तरह ही कोई बात बोलोगे ना, यानी ऑडिटर की कैपेसिटी में आपको कुछ बोलना है मीटिंग में तो आप बोल सकते हो, अदरवाइज कोई मुद्दे पे आपको बोलने का हक नहीं है। पेनल्टी देख लो कैसी है सेक्शन की। पेनल्टी सबसे पहले 139 से 146 कंपनी ऑफिसर इन डिफॉल्ट, पूरे पूरे चैप्टर की पेनल्टी है उनको। ऑफकोर्स कंपनी को ज़्यादा लगेगी पेनल्टी और ऑफिसर को कम लगेगी, तो ऑफिसर को 10,000 से 1 लाख है, वहाँ कंपनी को 25,000 से 5 लाख है। ये सेम पेनल्टी ऑडिटर को लगती है। हाँ, लेकिन ऑडिटर को पेनल्टी ये जो लगती है ना पच्चीस हजार और पांच लाख, इसके साथ एक चीज और बोलती है, ऑडिटर बोलता है पांच लाख पागल है क्या, इतनी तो मेरी पगार ही नहीं है, इतनी तो मेरी पगार का कितना भी गुना कर लो वो भी नहीं आ रहा है इतना। तो इन लोगों ने रूल निकाला है four times remuneration of five lakh whichever is lower, ये ऑडिटर की पेनल्टी होगी। ऑडिटर को पूरे चैप्टर की पेनल्टी नहीं लगती, ऑडिटर को पेनल्टी लगती है सिर्फ तीन सेक्शन की, अपॉइंटमेंट, प्रोहिबिटेड सर्विसेज और 145 में साइनिंग रिपोर्ट। अगर गलती से प्रोहिबिटेड सर्विसेज दे दी तो फिर उस केस में आपको इस सेक्शन की पेनल्टी लग जाएगी। याद रखिएगा, आपको कमाई गई सारी रेम्यूनरेशन भी रिफंड करनी पड़ेगी, और ये तो तब जब आपने अनइंटेंशनल गलती से की थी एरर। अगर आप जानबूझ के करोगे तो, तो मैं कहना ही भूल गई आपको, सब कुछ गोलमाल हो जाएगा। पांच लाख बन जाएगा पचास हजार, पच्चीस हजार बन जाएगा पच्चीस लाख, और चार गुना बन जाएगा आठ गुना, विच एवर इज लोअर। इतनी भयंकर पेनल्टी, और बाबा रे बाबा एक साल की जेल, इतने प्रेस्टीजियस ऑडिटर को भी, क्योंकि ऐसे केसेस सामने आ गए जहां स्कैम हुए और चार्टर्ड अकाउंटेंट्स इन्वॉल्व निकले, तो सरकार को ऐसे हार्ड स्टेप्स लेने पड़े। Damages, company, statutory body, member, creditor, किसी को भी कोई भी घाटा लगा है तो वो सीए ही चुकाएगा। इस डैमेज को रिकवर करने के लिए किसी लॉफुल बॉडी को, स्टैट्यूटरी बॉडी को सीए के पीछे सरकार लगा देगी, और फर्म पूरी लायबल होती है 447 में फ्रॉड के लिए। पर अगर पता चला एक ही पार्टी, एक ही पार्टनर क्रिमिनल लायबिलिटी में इन्वॉल्व था, तो उसकी अकेले की लायबिलिटी हम पैदा कर देंगे, बाकी पार्टनर्स को बचा देंगे उस पेनल्टी से। इसके साथ आपका तीनों का तीनों प्रोविजन यहाँ पर हो जाता है खत्म, यानी हमने स्टैट audit कंप्लीट कर लिया है 147, 145, 146। अब बारी आ जाती है आखिरी टॉपिक की, 148 कॉस्ट audit, जो तो दुनिया ही अलग है। कॉस्ट ऑडिटर सबसे पहले तो मैं बता दूं कि हर किसी के बस के लिए ही नहीं है, हर किसी के रिगार्डिंग है ही नहीं। कॉस्ट audit किसे लगता है? मुझे इसके पर्सनली प्रोविजंस तो बड़े मजेदार लगते हैं। कॉस्ट audit लग रहा है केवल और केवल उसको जिसका नाम सीजी ऑर्डर में लिख रखा है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर निकाली है और इस ऑर्डर के अंदर में 33 प्लस 6 कुछ इतनी कंपनियों का नाम लिख दिया है। चाहे वो डोमेस्टिक कंपनी हो या फॉरेन कंपनी हो, अगर वो हमारे देश में गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो 148 में अट्रैक्ट होंगे। 148 में दो प्रकार की कंपनीज का नाम है, जैसे मैंने बता दिया, 33 नॉन रेगुलेटेड वाली और छह तो ऐसे नाम है जिनके ऊपर कानून भी बने हुए हैं। कानून बने हुए हैं लाइक इलेक्ट्रिसिटी पे टी आर ए आई वैसा, तो टेलीकॉम पे T R A I, electricity पे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, तो ऐसे छह नाम है। इलेक्ट्रिसिटी आपका, आ, ये टेलीकॉम, आपका इंडस्ट्रियल शुगर एंड अल्कोहल, फिर आपका ड्रग्स एंड फार्मा, फिर इस प्रकार की जो रेगुलेटेड सेक्टर है ना वो सब टेबल ए में आते हैं।
और बाकी 33 नाम है जो टेबल बी में आते हैं। अगर आप इस लिस्ट में आते हो तो आपको रिकॉर्ड्स बनाने हैं, पर रिकॉर्ड्स कब बनाने हैं? जब आपका टोटल टर्नओवर, आपकी फुल सारे बिजनेसेस का ओवरऑल टर्नओवर मिलाकर, मतलब एक कंपनी है जो टेबल ए का एक काम कर रही है, टेबल बी का एक काम कर रही है, और कुछ ऐसे भी तो काम कर रही होगी ना जो स्पेसिफाइड नहीं है लिस्ट में, मतलब 33 प्लस 6 39 बिजनेसेस के अलावा भी तो मैन्युफैक्चरिंग होती है, तो ऐसा भी कुछ आप कर रहे हो तो आपके ऑल प्रोडक्ट्स का टर्नओवर 35 करोड़ से अगर एक्सीड होता है तो आपको रिकॉर्ड्स बनाने हैं सिर्फ टेबल ए और बी वाले बिजनेसेस का। मतलब टर्नओवर गिनते टाइम सब गुड्स एंड सर्विस को ऐड करेंगे, बट रिकॉर्ड्स बनाते टाइम सिर्फ टेबल ए और टेबल बी के ही बनेंगे। एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे एक कंपनी है जो टेबल ए के प्रोडक्ट्स, टेबल बी के प्रोडक्ट्स और टेबल सी के ये प्रोडक्ट्स बना रही है। These are situations. Situation number one में अगर आप टोटल लगाएंगे तो 30 करोड़ आता है, क्योंकि 30 करोड़ एक्चुअली 35 करोड़ का एक्सीड ही नहीं कर रहा, इसलिए कॉस्ट रिकॉर्ड्स नहीं बनेंगे। बाकी सब केसेस में टोटल 40 करोड़ आ रहा है, विच इज एक्सीडिंग 35 करोड़। मैंने तीनों का टोटल मारा है, तीनों का टोटल मारकर 40 करोड़ आ रहा है सब टोटल्स में। तो ऐसे केस में मुझे सबके रिकॉर्ड्स तो बनाने पड़ेंगे क्योंकि 35 करोड़ से ऊपर है। सिर्फ लास्ट वाले केस में 35 करोड़ से ऊपर होते हुए भी नो आया है, क्यों? आइए देख लेते हैं। देखिए, रिकॉर्ड्स बनाने के लिए चेक करते हैं लिमिट 35 करोड़ की, पर रिकॉर्ड्स बनते सिर्फ ए और बी के हैं, यानी रेगुलेटेड और नॉन रेगुलेटेड के। नॉन स्पेसिफाइड के रिकॉर्ड्स बनते ही नहीं है क्योंकि उनका नाम ही नहीं है, सरकार चाहती नहीं है उनके रिकॉर्ड्स। तो फर्स्ट केस में ए और बी दोनों का बनेगा, मैंने ग्रीन मार्क कर दिया है। सेकेंड केस में क्योंकि ए है ही नहीं तो सिर्फ बी का बनेगा, तो मैंने बी मार्क कर दिया है। थर्ड केस में क्योंकि बी है ही नहीं, सिर्फ ए है, तो ए मार्क कर दिया है। फोर्थ केस में अगेन ए और बी है, नॉन स्पेसिफाइड नहीं है, तो पूरे का बनेगा रिकॉर्ड्स। फिफ्थ केस में भले ही 35 करोड़ के ऊपर टर्नओवर जाना है, मतलब कॉस्ट रिकॉर्ड्स बनाने हैं, पर बनाऊं किसके, ना ए है ना बी है, इसलिए मेरा कॉस्ट रिकॉर्ड्स नहीं बनेगा। तो ये हो गया कॉस्ट रिकॉर्ड्स किसको बनाने होते हैं। इसका जिंदगी में केवल एक एक्सेप्शन है, एमएसएमईडी एक्ट के अंदर। अगर आप माइक्रो या स्मॉल एंटरप्राइज हो तो आप चाहे 35 करोड़ से ऊपर भी चले जाओ लिमिट, पर आपको कॉस्ट रिकॉर्ड्स नहीं बनाने हैं क्योंकि आप एग्जेम्प्ट हो। ये तो हो गई कॉस्ट रिकॉर्ड्स बनाने की बात। अब audit किसे कराना है? ऑब्वियसली जिसने रिकॉर्ड्स बनाए हैं audit भी वही करवा सकता है। तो audit कराने के लिए भी सिर्फ टेबल ए और टेबल बी वाले ही एलिजिबल है, जो नॉन स्पेसिफाइड एक्टिविटीज है वो तो एलिजिबल नहीं है। बट अगेन audit के लिए दो लिमिट चेक करते हैं और फर्स्ट लिमिट में ये लोग फिर से सारा का सारा टर्नओवर चेक करेंगे, यानी जोड़ते वक्त ये लोग आपका ए बी अदर काम सबका टर्नओवर गिनेंगे। जो पहले 35 करोड़ के ऊपर चाहिए था ना, वो अब आपको 50 करोड़ के ऊपर चाहिए, 50 करोड़ या उससे ज्यादा।
और इसके बाद इन्होंने कहा है कि ये तो एक शर्त हुई कि आपके टोटल टर्नओवर को हमने देखा। अब हम ये भी देखेंगे कि जिनके रिकॉर्ड्स बने थे, यानी टेबल ए और टेबल बी, अगर केवल उनके टर्नओवर को जोड़ा जाए तो क्या वो 25 करोड़ या उससे ज्यादा है? नाउ सपोज ये दोनों लिमिट एक्सीड हो गई तो बेटा audit सिर्फ टेबल ए की होगी। लेकिन अगर ये लिमिट पहली वाली 100 करोड़ से ऊपर है और दूसरी वाली 35 करोड़ के ऊपर है, तो यहां पर ए के भी बन रहे हैं रिकॉर्ड्स और बी के भी बन रहे हैं रिकॉर्ड्स, audit हो रही है, क्योंकि ए की लिमिट तो बाय डिफॉल्ट हो गई ना 50 करोड़ और 25 करोड़, क्योंकि 100 करोड़ में 50 करोड़ आ गया और 35 करोड़ में 25 करोड़ आ गया, तो टेबल ए और बी दोनों का यहाँ पर audit होएगा ये लिमिट के रिलेटेड। आइए इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पे कुछ 10-11 केसेस बने हुए हैं। सबसे पहले मुझे टेबल ए, बी और अदर्स तीन कैटेगरी के बिजनेसेस का टर्नओवर मिल गया है, तो मैं इससे दो कॉलम बना लूंगी। पहले में मैं इन तीनों को जोड़ूंगी और इन तीनों को जोड़कर मैं एक बड़ा टोटल कॉलम बना लूंगी जिसमें मुझे लिमिट चेक करनी है या तो 50 करोड़ की या फिर 100 करोड़ की, अगर मुझे टेबल बी का भी audit करवाना है तो। और फिर मैं क्या करूंगी कि सिर्फ इन पहले वाले दोनों को, टेबल ए और बी को अलग से जोड़कर इनका एक टोटल कॉलम निकाल लूंगी और यहाँ की लिमिट के लिए मैं चेक करूंगी पहले 25 करोड़, फिर बड़ी लिमिट होते होते 35 करोड़। अगर ये लिमिट एक्सीड हो गई तो दोनों की audit होगी और अगर ये लिमिट एक्सीड हो गई तो केवल एक ही audit होगी, टेबल ए की। तो इस तरीके से इस सम को सॉल्व किया जाता है। आप पॉज करके आराम से इसको डिटेल में सॉल्व करके और फिर आंसर वेरीफाई कर सकते हैं। मैं अभी आपको फटाफट सॉल्व करके बता रही हूँ। मैंने सबका टोटल ऑलरेडी यहाँ लगा रखा है। पहली बात तो कॉस्ट रिकॉर्ड्स बनाने हैं कि नहीं, पहले को तो कॉस्ट रिकॉर्ड ही नहीं बनाने क्योंकि इसका तो 35 ही नहीं पूरा हुआ, जिसको रिकॉर्ड ही नहीं बनाने उसे audit भी नहीं करानी। फिर बाकी सबके केस में 40 40 40 40 है, मतलब रिकॉर्ड तो सबको बनाने हैं। और सारे क्वेश्चंस में ए और बी दोनों थे, सिर्फ सिक्स्थ केस में ए नहीं है तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है बी ओनली, बाकी सब केस में ए और बी दोनों के रिकॉर्ड्स बनेंगे। अब बात करते हैं audit की। audit के लिए मुझे सबसे पहले ये लिमिट जिसकी जिसकी 50 के ऊपर है वो देखना है। ये 50 के ऊपर दिखा मुझे, ये 50 के ऊपर दिखा, ये 50 के ऊपर दिखा, ये 50 के ऊपर दिखा, बाकी तो सब मुझे 50 के नीचे दिखे, तो मैं सबको नो कर दूंगी। इन 1 2 3 और 4 को छोड़कर everything is a no for me. एक सेकेंड, इसको छोड़ना है मुझे, बाकी सब मेरे लिए नो था क्योंकि 50 की लिमिट ही क्रॉस नहीं हुई। अब जब इन केसेस में 50 की लिमिट क्रॉस हुई है तो बाजू में आकर मुझे देखना है कि क्या 25 की लिमिट क्रॉस हुई है, इस केस में हुई है तो audit तो होगी। इस केस में भी 25 की लिमिट क्रॉस हुई है तो audit तो होगी। इस केस में भी 25 की लिमिट क्रॉस हुई है मतलब audit होगी, पर इस केस में मजा आ गया क्योंकि 100 की लिमिट भी क्रॉस हो गई है। इस केस में भी 100 की लिमिट क्रॉस हो गई मगर 35 की नहीं हुई है, तो सिर्फ एक ही audit होगी। यहाँ पे 100 भी क्रॉस हो गया और 35 भी क्रॉस हो गया, मतलब ए प्लस बी दोनों की audit होगी इस केस में। लास्ट केस में 100 तो क्रॉस हुआ है पर इसका 25 भी क्रॉस नहीं हुआ, यानी किसी की भी audit नहीं होगी। तो audit करने के लिए दो दो लिमिट देखनी होती है। आइए मैच कर लेते हैं हम लोग एक बार। तो यस, सिर्फ तीन केसेस में आया। फर्स्ट केस में 25 और 50 दो क्रॉस हुए हैं, यानी सिर्फ एक ही audit होएगी। इस केस में 100 भी क्रॉस हो गया है और 30 यानी 25 भी क्रॉस हो गया है, तो अगेन सिर्फ एक ही audit होएगी। पर इस अकेले केस में 100 भी क्रॉस हुआ है, 35 भी क्रॉस हुआ है, यानी बी वाली लिमिट भी क्रॉस हुई है, तो ए वाली लिमिट तो ऑटोमेटिकली क्रॉस हो गई, तो ए और बी दोनों की audit होगी। इसके साथ हमने कंप्लीट कर लिया कि कॉस्ट audit कब कब करानी होती है। इसके भी तो मजेदार एक्सेप्शन है ना, तीन एक्सेप्शन है बेटा। एक्सेप्शन में audit नहीं करवानी, मतलब अगर आप इस एक्सेप्शन में हिट करते हो तो रिकॉर्ड्स तो आपको फिर भी बनाने हैं, बस उनकी audit नहीं करवानी होगी। तो audit नहीं करवाने के लिए पहला एक्सेप्शन है, अगर आप 75% ऑफ योर, uh, टोटल रेवेन्यू को एक्सपोर्ट्स कर देते हो तो। सेकंड है स्पेशल इकोनॉमिक जोन से काम करते हो तो। और थर्ड, इलेक्ट्रिसिटी बनाते हो मगर सिर्फ खुद के यूज के लिए, बेचने के लिए नहीं, तो इलेक्ट्रिसिटी भले ही रेगुलेटेड लिस्ट में होगा पर आपको उसका सिर्फ रिकॉर्ड बनाना है, आपको उसको audit नहीं करवाना है। तो ये कंप्लीट हो गया आपका audit के रिलेटेड प्रोविजन। अब कुछ मिसलेनियस बातें सेक्शन 148 के रिलेटेड, कॉस्ट रिकॉर्ड्स के रिलेटेड कुछ बेसिक बातें कर लेते हैं कि कॉस्ट रिकॉर्ड्स कैसे किसे बनाना होता है। सबसे पहले तो जिनको बनाना है उनकी बातें हमने कर ली। बनाना सी आर ए वन में है। सी आर ए वन में मटीरियल, लेबर, अदर सारा खर्चा लगा करके क्या कॉस्ट निकल के आया वो ऐसा यूनिट और ब्रांच का कैलकुलेशन करना कि आपके कॉस्ट का, आपके प्रोडक्ट का per unit cost, cost of sales, margin, हम जो कैलकुलेट करना चाहें, monthly, quarterly, half yearly, annually, जैसे करना चाहें करके देख सकें। इस प्रकार का आपका काम होना चाहिए। कौन ये रिकॉर्ड्स मेंटेन करेगा, कौन audit करेगा? तो audit करता है कॉस्ट अकाउंटेंट। देखिए नॉर्मली स्टैट audit करता है आपका एक सीए यानी चार्टेड अकाउंटेंट, और कॉस्ट audit करता है कॉस्ट अकाउंटेंट। एक बात याद रखिएगा कि जो सीए बन चुका है, जो सीए 139 में audit कर रहा है, वो सेम आदमी कॉस्ट audit नहीं कर सकता। Stat auditor and cost auditor can not be the same people, they have to be different people. यानी एक ही फर्म में अगर सीए भी है और सीएमए भी है तो दोनों मिलकर के एक साथ में एक फर्म की दोनों एक्टिविटीज नहीं कर सकते, प्रोहिबिटेड एक्टिविटी में काउंट होगा वो। अब इसकी अपॉइंटमेंट की बातें कर लेते हैं। सबसे पहले अपॉइंटमेंट की बात यह है कि audit कमेटी अगर होगी तो वो रेकमेंड करेगी, वरना बोर्ड सीधा अपॉइंट कर लेगा। यहाँ पे मेंबर्स की बिल्कुल इन्वॉल्वमेंट नहीं है, बहुत फटाफट हो जाता है इसका काम। यानी हम लोग क्या करते हैं ना इस केस में, हम लोग अपॉइंटमेंट में के केस में यहाँ पर सेंट्रल ये क्या बोलते हैं, मेंबर्स को बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं करते। Audit कमेटी रेकमेंड करता है, बोर्ड अपॉइंट कर लेता है, सीधी सी बात है। कंपनी 180 डेज के अंदर में साल शुरू होने के ऑडिटर को रख लेती है, इन्फॉर्म कर देती है ऑडिटर को, इन्फॉर्म कर देती है सेंट्रल गवर्नमेंट को सीआरए टू के अंदर में। जो कॉस्ट ऑडिटर है ना, सेम स्टैट ऑडिटर वाला कंसेंट और चार चीजों वाला सर्टिफिकेट फाइल करता है। अपने को सरकार को जो इन्फॉर्म करना है वो कब करना है, देखो 180 दिन में तो रख ही लेना था, तो 180 दिन में तो इन्फॉर्म भी कर ही देना है ऑब्वियसली। तो अर्लियर ऑफ 30 डेज जिस दिन रखा है उससे 30 दिन में इन्फॉर्म कर दो, बट अगर 30 दिन गिनने में 180 दिन बचे ही नहीं तो सरकार को टेंशन हो जाएगी, इसलिए उसे पहले ही इन्फॉर्म कर दो। टेन्योर कब तक के ऑफिस होल्ड करेगा ये बंदा, 180 डेज तक ऑफिस होल्ड करेगा साल खत्म होने के, या अगर रिपोर्ट पहले ही देके चला गया तो क्या काम है, तू चला जा। रेम्यूनरेशन की बात भी सेम ही है, audit कमेटी है तो रेकमेंड करेगी, बोर्ड अप्रूव करेगी, और इस बार सिर्फ पगार के लिए शेयर होल्डर्स को इन्वॉल्व किया जाएगा, रखने और निकालने में शेयर होल्डर्स का कोई काम नहीं है। इसका रिमूवल काफी आसान है। तो रिमूवल का एक पॉइंट आता है, अगर बोर्ड ने मिलकर बोर्ड रेजोल्यूशन पास कर लिया तो सिर्फ कॉस्ट ऑडिटर को एक बार अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड मिलेगा, फिर अपन रीजंस रिकॉर्ड करेंगे और उसको निकाल देंगे। यहाँ पर अपन को सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को इन्फॉर्म कर देना है सीआरए टू के अंदर में कि हम लोग उसको निकाल रहे हैं for reasons recorded in writing, और नए बंदे को अपॉइंट कर रहे हैं। तो नया बंदा जब भी अपॉइंट होता है तो अपन वैसे भी सीआरए टू में यहाँ पर भी इन्फॉर्म कर रहे थे, थर्टी डेज और वन एटी डेज वाला जो फंडा था वो सेम यहाँ पर भी अप्लाई होता है। तो रखने के टाइम पे देखिए शेयर होल्डर बिल्कुल नहीं है, पर पगार के टाइम पे शेयर होल्डर का रेटिफिकेशन रिक्वायर्ड है। अब बात करते हैं कैजुअल वैकेंसी। बाई चांस बीच में छोड़ के चला गया कॉस्ट ऑडिटर, मैंने क्या कहा था बोर्ड को हमेशा थर्टी डेज मिलते हैं, that stands true even now. Again वो छोड़ के गया, दूसरा बंदा अपॉइंट करेंगे, सीजी को फिर से सीआरए टू में तीस दिन के अंदर में अपन को इन्फॉर्म करना है। ये प्रोसेस कांस्टेंट है throughout. Okay, so we discussed everything about appointment, remuneration कौन हो सकता है, कॉस्ट अकाउंटेंट सेम नहीं होना चाहिए स्टैट ऑडिटर वाला, remuneration, removal, casual vacancy.
बच जाता है टेन्योर। टेन्योर भी हमने डिस्कस कर लिया, साल खत्म होने के 180 दिन तक, या फिर अगर वो रिपोर्ट पहले देके चला गया तो जाओ। रिपोर्ट कब तक देनी है, बस वही बात आ गई वापस, 180 दिन के अंदर ही तो देनी है रिपोर्ट। सीआरए 3 में कॉस्ट ऑडिटर देगा कंपनी को और कंपनी अगले 30 दिन में सीआरए 4 में एक्सबीआरएल फॉर्मेट बना के सरकार को चेप देगी, क्योंकि ये शेयर होल्डर्स ने नहीं मांगी है report. Everything related to cost audit is shouting central government, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ही करवाने बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए ही किया, तो सब कुछ उसी से रिलेटेड है। इसके कुछ मिसलेनियस प्रोविजन है। कॉस्ट ऑडिटर को कॉस्ट ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स फॉलो करने होते हैं, इसका भी क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालिफिकेशन, राइट, ड्यूटी सब कुछ सेम है, यानी 141, 143 कॉस्ट ऑडिटर को भी लगता है। 143.12 fraud reporting cost auditor को भी लगता है। पीनल प्रोविजंस 147 कॉस्ट ऑडिटर को भी लगता है। और कॉस्ट ऑडिटर को अपना काम करने में जिस जिस असिस्टेंस, जिस जिस फैसिलिटी की रिक्वायरमेंट है, कृपया उसे प्रोवाइड की जाए। इसके साथ हमारा कंप्लीट हो जाता है 139 से लेकर 148 तक का ये विशालकाय chapter. See you in the next revision video. All the best and कोई भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में डू लेट अस नो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करें ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की सीए बनने में हेल्प कर सके। Thank you.